गद्दारों को जवाब देने के लिए मैं यहाँ पे उपस्थित हुई हूँ। तो पहला सवाल hardik patel से राहुल कंवल ने ये किया था, क्योंकि hardik patel पटेल आंदोलन से उन्होंने शुरुआत करी थी और वो इस राजनीति में आए थे, हालांकि उस वक्त वो स्वीकार नहीं कर रहे थे कि वो राजनीति में है, लेकिन अब कहते हैं कि हाँ मैं कर रहा हूँ राजनीति। एनीवेज, तो इनको सवाल किया कि आप आइडेंटिटी बेस्ड पॉलिटिक्स कर रहे हैं, क्या सिर्फ पाटीदार के लिए आप आरक्षण की मांग कर रहे हैं, वो कहां तक जायज है? इस पे hardik patel ने मतलब जो जवाब देना था वो जवाब तो दिया नहीं, और एज यूजुअल जो ये घिसी पिटी बातें करता है ना कि मैं तो अभी सिर्फ चौबीस साल का हूँ, मैं तो अभी राजनीति सीख रहा हूँ, अभी तो मैं ये सब देख रहा हूँ। ये बंदा गुजरात इलेक्शन के वक्त तीन चार शब्द कंटिन्यू बोलता था, जो मैं मैंने इसको टोका ना, उसके बाद इस hardik patel ने वो शब्द बोलने छोड़े हैं। एक ये बोलता था उसी आक्रोश, उसी जुनून, उसी खुमारी, उसी दादागिरी के साथ हम आंदोलन करते हैं। तो मैंने इसको टोका था ना, उसके बाद ये बंदा ये शब्द बोलना तो भूल गया, लेकिन अब ये नए शब्द पे आया है कि मैं चौबीस साल का हूँ। खैर, इसके चौबीस साल पे मैं इसको ये बता दूं कि चौबीस साल की उम्र में तू जो जो कांड करता है ना, ऐसे कांड तो शशि थरूर और दिग्विजय सिंह भी अपनी अपने इस बुढ़ापे में भी नहीं कर पाए जो तू अपनी चौबीस साल की उम्र में कर लिए तूने कांड। एनीवेज, फिर इसने इस सवाल के जवाब ये दिए कि हम युवाओं को रोजगार मिले इसकी बात करते हैं। दूसरा इसने कहा किसान की फसल के दाम मिले, हम वो बात करते हैं। हम शिक्षा की मांग करते हैं कि शिक्षा में भी रिजर्वेशन मिलना चाहिए। हम तो S C, S T, O B C वर्ग के साथ अन्याय हो रहा है उसकी भी बात करते हैं। पढ़ाई के बाद युवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है, मैं तो उसकी भी बात कर रहा हूं। और अंत में ये बंदा कहता है कि हाँ पहले मैं सेवा कर रहा था, लेकिन अब मैं चौड़ा, मैं खुले में आके कहता हूं कि हाँ मैं कर रहा हूं राजनीति। तो भैया अब hardik patel को मेरे ये जवाब है, हम सब टैक्स पेयर्स की ओर से और हम सारे जिम्मेदार नागरिक की ओर से, और hardik patel को तो ज्यादा जवाब एज अ गुजराती, जैसे तू गुजरात का बेटा है ऐसे मैं भी गुजरात की बेटी हूं, और जब तक जब जब तुम जैसे निकम्मे निठल्ले बेटे गलत करेंगे तब तब मेरे जैसी बेटी आके तुम जैसे निकम्मों को सुधारेगी। और अब तू इस गुजरात की बेटी का जवाब सुन कि तू जब दो ढाई साल पहले इसमें अनामत आंदोलन तूने शुरू करा था पाटीदार का, तब तूने क्या कहा था कि पाटीदार को अनामत चाहिए, हमें पाटीदार को अनामत दिलवाना, और हमें इसने दूसरी बात कही थी कि हमें ओबीसी कोटे में से ही दिलवाना है। अब ये बंदा एस टी, एस सी और ओबीसी की बात कर रहा है, क्यों बात कर रहा है वो भी मैं आपको बताती हूँ, इससे पहले भी मैं काफी बार बोल चुकी हूँ। अब ये बंदा कहता है क्योंकि ओबीसी का अल्पेश ठाकुर राहुल गांधी की गोद में जाके बैठ गया, या यूं कहो कि कांग्रेस की गोद में जाके बैठ गया, इसलिए इसको वहां से लड्डू खूब मिल रहा है, इसलिए ये भी उनकी गोद में जाके बैठ गया। क्योंकि जिग्नेश मेवानी भी दलित की करता है राजनीति और जिग्नेश मेवानी भी राहुल गांधी की गोद में जाके बैठ गया, इसलिए ये भाई भी उनकी गोद में जाके बैठ गए जो कल तक सिर्फ पाटीदार की बात करते थे, और इसने जो जुमले दिए पाटीदार को, और अब ये ठाकुर की भी बात करता है, अब ये दलित की भी बात करता है, इन शॉर्ट अब ये S C, S T, O B C सबकी बात करता है, ओबीसी के कोटे से चाहिए था।
इसको कोटे से, तब इसको कोटे से चाहिए था, अब ये कहता है कि हमको अलग से दो। तो ये जो ये मूर्ख बना रहा है ना, ये धंधे तू बंद कर दे। ये कौन किस तरह के तेरे धंधे वो मेरे को समझ में आता है। और जहां रा, बात राजनीति की, तो हम सब जानते हैं कि डे वन से तुम राजनीति कर रहे हो, डे वन से तुम्हारी राजनीति सब जानते हो। और जो तुम ये बार बार बोल रहे हो ना कि चौबीस की उम्र है, चौबीस की उम्र है, तो भैया सुन ले, जितनी तेरी उम्र है ना चौबीस की, इतना तो मेरी उम्र का संघर्ष रह चुका है। बारह साल की उम्र से मैंने संघर्ष करना शुरू करा है। तुम्हारी तरह दो साल में शॉर्टकट में मैंने कोई पैसे नहीं बनाए, मैंने कोई शॉर्टकट नहीं किया। चौबीस साल से संघर्ष कर रही हूँ, इक्कीस साल की उम्र थी तब से मैं टैक्स भर रही हूँ, और इकतीस साल की उम्र हो गई, तीस साल की जब मेरी उम्र थी तब से तो मैं हाईएस्ट टैक्स स्लैब की कैटेगरी में आती हूँ। तो ये जो तुम जो किस तरह से शॉर्टकट में पैसे बनाए, ये आंदोलन के नाम में जो तुमको पाटीदारों से फंड मिला था उस फंड का क्या किया, और ये जो फंड तूने कहाँ दबा के रखा था और अब तेरी बहन की शादी में तू कैसे निकाल रहा है वो सबको पता चल गया है। तो अपना ज्यादा है ना ये अपना जो मर्यादा पुरुषोत्तम वाला रूप है ना, वो तो हमको दिखाना ही मत, और मुझे तो कतई मत दिखाना। और मेरे सामने जिस दिन आया ना तू, उस दिन इतनी बुरी तरह से मैं तेरे को जवाब दूंगी ना कि दूसरी बार सामने खड़ा नहीं होगा तू इस तरह से पब्लिकली। दूसरी बात, अब मैं दूसरे सवाल पे आती हूँ। कन्हैया से पूछा गया कि आप युवा पीढ़ी के नेता हो तो आप क्यों पटेलों के को जो आरक्षण का जो ये हार्दिक कर रहा है मुद्दा, उसमें आप उसका साथ दे रहे हो, सिर्फ पटेलों को ही क्यों आरक्षण, आरक्षण तो सबको मिलना चाहिए। तो ये जो कन्हैया है उसका तो हम जानते ही है कि दिमाग तो दो टके का है नहीं, बिना सिर पैर की बात होती है इसकी। वही कम्युनिस्ट थ्योरी इसने स्टार्ट कर दी जिसके ना तो सिर थे ना पैर थे, और इस थ्योरी के अंतर्गत ये एंड में आके ये कहता है कि मैं इसमें कहता हूं कि हाँ मिलना चाहिए पाटीदारों को अनामत, पाटीदारों को अनामत मिलना चाहिए। और ये बंदा, वो बंदा जो गरीबी में बात करता है, भाई तू इतना ज्यादा गरीब है और तू बोलता है कि तेरी माँ तीन हजार रुपए में घर चलाती थी, तेरी माँ के ऊपर घर चलता था, और तू इतना गरीब है, तो फिर मुझे ये नहीं समझ में आता कि तेरी ये जो जाओ जलाली है वो सब कैसे पूरी हो रही है, तू फ्लाइट से आता जाता है वो सब कैसे पूरा हो रहा है। तू तीन हजार रुपए का दंड भी भरता है खुले में शौच का, तो वो तीन हजार रुपए तो तुम्हारी अम्मा की मंथली कमाई है, तो वो तीन हजार का दंड भरने का भी पैसा कहाँ से आता है। एनीवेज मैं आगे इनका बताऊंगी कि इनका किस तरह से है। इसी बात पर जब आगे shehla rashid को सवाल किया जाता है, राहुल कंवल shehla rashid से बात करता है कि जब मोदी जी एक गांव एक मंदिर एक कुएं की बात करते हैं, जब संघ इस चीज की बात करता है, ये सबके साथ की बात करते हैं, तो शैला को क्यों ऐतराज है बार बार मोदी से और संघ से, या फिर सिर्फ उसे मोदी और संघ से प्रॉब्लम है इसलिए ये ऐतराज लेती है? जब सबकी बात हो रही है तो क्यों शैला ऐतराज कर रही है? तो इसमें पहले शैला बोलती है कि हमने तो जात पात की, अब सुनना हाँ, इसने पहला शब्द ये बोला कि हमने तो जात पात की शुरुआत ही नहीं की है। मतलब कि शैला और इन लोगों की टीम जो है, इन लोगों ने जात पात की शुरुआत नहीं की है। ठीक है, मान लेते तुमने जात पात की शुरुआत नहीं की है, पर जिनकी तुम गोद में जाके बैठे हो ना, नेहरू गांधी परिवार, जात पात की शुरुआत इन लोगों ने की थी। सत्तर साल से जात पात इन लोगों ने किया है।
फिर ये shehla rashid ने बोला कि महिलाएं पार्लियामेंट में दस से पंद्रह प्रतिशत से ज्यादा नहीं है। क्यों? जब इसको सवाल पूछा गया था कुछ और, अब ये जवाब कुछ और दे रही है इस सवाल में। इनकी बुद्धिमत्ता भी इसमें, इनका जो इनका जो बुद्धि का विकास कितना हुआ है वो भी इसमें पता चलता है कि इनको सवाल कुछ और पूछे जाते हैं, ये जवाब कुछ और देते हैं। सवाल का जवाब तो ये कतई नहीं देंगे, पर ये उम्मीद करते हैं कि ये जो सवाल करे उसके जवाब सामने वाला दे। एनीवेज, मैं आज इनके भी सवाल के जवाब दूंगी। इनको जो इनने इसने फिर दस से पंद्रह परसेंट महिला पार्लियामेंट में उसकी बात कही और उसी बात को इसने आगे बढ़ाते हुए कहा कि वुमेन रिजर्वेशन बिल क्यों नहीं है, क्यों नहीं लाया जा रहा है पार्लियामेंट में। और इसमें ये ये कहती है कि पंद्रह प्रतिशत रिजर्वेशन मुस्लिम महिलाओं को मिलना चाहिए पार्लियामेंट में। I again repeat, ये बात इस बंदी ने बोली है कि पार्लियामेंट में मुस्लिम महिलाओं को पंद्रह प्रतिशत रिजर्वेशन मिलना चाहिए देश की पार्लियामेंट में। इन लोगों का मन नहीं भरा है। खैर मैं आगे बताती हूँ। तो इस बंदी को मैं ये जवाब दे दूं, आ, इसने जो महिला वाली बात करी है, जात पात की शुरुआत में इसने जो बात करी उसमें इसके दूसरे पॉइंट पे ही समझ में आ रहा है कि ये कितना जात पात की राजनीति करती है कि ये पंद्रह प्रतिशत मुस्लिम महिलाओं के लिए पार्लियामेंट में आरक्षण मांग रही है। बेटा तुझे है ना, तेरी अम्मा हूं मैं इस चीज में, और shehla rashid तुझे ऐसा लगता है कि तू जात पात नहीं कर रही तो तू जात पात ही कर रही है। अगर तुझे आरक्षण की बात करती तो तुम पूरी हिंदुस्तान की महिलाओं की बात करती, सिर्फ मात्र मुस्लिम महिलाओं की बात नहीं करती। और इस बंदी को मैं समझा दूं कि पंद्रह परसेंट रिजर्वेशन मुस्लिम महिलाओं को मिलना, पहले तुम ये तो सोच लो कि तुमने मुस्लिम महिलाओं को क्या हक दिलाया है। ट्रिपल तलाक वाले मुद्दे पे बोला, वो अटका हुआ है बिल राज्यसभा में, तुम उसमें कुछ नहीं बोली। मुस्लिम की मुस्लिम लड़कियों को बकायदा हज सब्सिडी बंद कर कर मुस्लिम लड़कियों की एजुकेशन में वो पैसा लगाने का भी डिसीजन मोदी सरकार ने लिया है। जितना मुस्लिम औरतों के लिए मोदी सरकार ने किया है वो किसी ने नहीं किया है। इसलिए ये बात तो कतई स्वीकार नहीं होगी। हम सत्तर साल से भुगत रहे हैं ये appeasement politics, minority politics, S T S C O B C politics, और अब तुम्हें ऐसा लगता है कि ये मुस्लिम महिलाओं का तुम पॉलिटिक्स लेके आ जाओगी पार्लियामेंट में और हम चला लेंगे, तो ये तो मैं कतई नहीं चलाऊंगी। और हम, मैं तो क्या, हमारे जैसा कोई इंसान इस हिंदुस्तान के जो भी नागरिक है वो कोई ये चीज नहीं चलाएंगे। और मोर ओवर एक महिला होने के नाते मुझे नहीं लगता कि किसी भी महिला को आरक्षण की जरूरत है। अगर वो सशक्त है तो हमारे देश में उदाहरण है सुषमा स्वराज, स्मृति ईरानी, हमारी डिफेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन, ये लोग सब अपने दम पर, अपने बलबूते पर पार्लियामेंट तक पहुंचे और हमारे देश की मिनिस्ट्री इनके पास में है। सबसे प्रमुख मेन मिनिस्ट्रीज जो होती है वो इनके पास में है। तो महिलाओं को किसी आरक्षण की जरूरत नहीं, महिला सशक्त है अपने आप में। तो ये जो भीख की जो लाइन लगी हुई है ना, इस लाइन में महिलाओं को तो कतई मत लगाना। और सिर्फ अगर मुस्लिम महिला की बात करी तो मेरे जैसी हजारों लड़कियां सड़क पर उतर आएगी, तुम्हारी ये बात तो कतई होने नहीं दूंगी मैं।
फिर तुमने आइडेंटिटी पॉलिटिक्स की बात करते हुए ये कहा कि आइडेंटिटी पॉलिटिक्स तुमने नहीं करी। इनफैक्ट तुमने निर्भया कांड का इसमें एग्जाम्पल दिया कि निर्भया के लिए प्रोटेस्ट, जो निर्भया कांड हुआ था उसमें तुम लोगों ने प्रोटेस्ट किए थे और प्रोटेस्ट करते वक्त तुमने निर्भया निर्भया की जाति या धर्म नहीं देखा था, उस लड़की के साथ जो अन्याय हुआ तुमने वो देखा था। और उसके बाद ये बहन तुरंत ही जो बोल रही है नाती जाति की बात कर रही है और निर्भया का एग्जाम्पल देती है, और फिर ये क्या एग्जाम्पल देती है कि अभी जम्मू एंड कश्मीर में जनवरी में, इसको तो ढंग से याद भी नहीं कि कौन लड़की थी, क्या मैटर हुआ था, हवा में ये वहां पे बैठकर इंडिया टुडे कॉन्क्लेव के मंच पर बैठकर ये बंदी हवा में बात करती है कि एक मुस्लिम लड़की जिसकी उम्र आठ साल थी उसके साथ एक हिंदू लड़के ने बलात्कार किया और एक मिनिस्टर ने, भाजपा के किसी मिनिस्टर ने, I think कि पी डी पी के किसी मिनिस्टर ने उस पर गलत बयान दिया। तो बहन पहले तो तुम ये ना बरगलाना बिल्कुल बंद करो। और मैं कोई दूसरी मीडिया हाउस की तो बात ही नहीं कर रही, तुम्हारी जो सगी माँ है ना एन डी टी वी, वो तुम्हारी सगी माँ है। एन डी टी वी की रिपोर्ट मैं तुम्हें बता दूं कि उस लड़की का नाम आशिफा बानो था जो जम्मू एंड कश्मीर की कथुआ डिस्ट्रिक्ट की थी। उस लड़की के साथ जिसने बलात्कार किया वहां के लोगों ने, इनफैक्ट पुलिस भी तफ्तीश नहीं कर रहे, वहां के लोगों ने कहा कि जिस बंदे ने बलात्कार किया है वो एक अनआइडेंटिफाई इंसान है, उसकी कोई आइडेंटिटी आइडेंटिटी नहीं है क्योंकि उसको कोई नहीं जानता है वो कौन से धर्म से है, कौन से समुदाय से है, वो क्या करता है, वो कहां से आया। जिसने भी ये किया वो अनआइडेंटिफाई है। और ये एन डी टी वी की रिपोर्ट है दोस्तों, मैं चाहती हूं कि आप ये एन डी टी वी की रिपोर्ट गूगल में जाके पढ़े, आशिफा बानो आप केस टाइप करना तब आपको ये चीज पता चलेगी। तो ये जो ये जो भद्दे दिमाग की भद्दी लड़की है जो मंच पे आके आठ साल की बच्ची के साथ बलात्कार होने का इल्जाम किसी हिंदू लड़के पे डाल रही है और लगती है लगता है इसको कि ये झूठ बोल के, एक नंबर के झूठे और फ्रॉड है ये कम्युनिस्ट लोग, और इनको लगता है कि ये झूठ बोल के निकल जाएंगे। खैर उसको छोड़, ये बता, हफ्ते भर पहले कलकत्ता में एक तीन साल की लड़की का बलात्कार होता है। उस लड़की को बलात्कार करने वाला भी एक मुस्लिम आदमी होता है जो कि एक बस साफ करने वाला क्लीनर होता है। उस पे क्यों नहीं बोले? क्यों अनआइडेंटिफाई इंसान को तुम जबरदस्ती हिंदू बनाने पे टूले हुए? एन डी टी वी का तो धंधा ही हिंदू बनाने का है, एन डी टी वी ने तो उसको हिंदू भी नहीं बनाया इस आशिफा वाले मैटर में। और वो लड़की कलकत्ता की जिसके साथ बलात्कार हुआ उसमें तुम एक शब्द नहीं बोलते हो, ये भी छोड़ दो। अंकित सक्सेना को मार दिया गया क्योंकि वो एक मुस्लिम लड़की से शादी करना चाहता था और उसको उसकी गर्दन उड़ा दी गई दिल्ली में, तब तुम कुछ नहीं बोली। चंदन के साथ मॉब लिंचिंग हुई, मुस्लिम एरिया में तिरंगा यात्रा निकालने के लिए वो गया था और मुस्लिम मुसलमानों ने मिलकर उसको मार दिया, तब तुम कुछ नहीं बोली।
गुड़िया का इंसिडेंट शिमला वाला, तब तुम कुछ नहीं बोली। दो दिन पहले एक लड़की ने सुसाइड किया है क्योंकि वहां का जो लोकल गुंडा था उसका नाम था दानिश खान, उस दानिश खान की वजह से उस लड़की ने सुसाइड किया, तब तुम कुछ नहीं बोली। और आठ साल की आशिफा जिसका बलात्कार हुआ और जिसमें उस बंदे की आइडेंटिटी किसी को नहीं पता है और उसमें तुमने हिंदू नाम लगा दिया। मैं इसमें से कोई अगर वकील देख रहा है ना तो इस बंदी पे केस करो, इस पे केस होना चाहिए, इसको पता चलना चाहिए कि झूठी बात बोलने का क्या परिणाम होता है। फिर शैला को एक सवाल किया गया पढ़ाई लिखाई को लेकर। राहुल कंवल ने कहा कि शैला की पढ़ाई खत्म क्यों नहीं हो रही है, क्यों वो चिपक गई है, क्या जे एन यू की हवाओं में या उस जंगल में उन वादियों में ऐसा उसको क्या मिल रहा है कि वो वहां चिपक के रह गई है। इस पे शैला ने शुरुआत ऐसे करी, बोलने दो, हम भी टैक्स देते, जी एस टी हम भी भरते हैं। अब पहली बात तो बेटा तू मेरी सुन ले कि है ना, जे एन यू में तीन वक्त का मुफ्त का खाना तोड़ती हो तुम, सुबह का ब्रेकफास्ट, दोपहर का लंच और रात का डिनर, ये तीनों टाइम का खाना तुम मुफ्त में ठूस रही हो हम टैक्स पेयर्स की कमाई पर। तो तुम्हें तुमने तो कहीं से जी एस टी पे ही नहीं किया। रहा सवाल गरीबों के जी एस टी पे करने का, और तुम अपने आप को एक कश्मीरी गरीब घर की बेटी बताती हो, तो तुम्हारे पेरेंट्स को भी जी एस टी पे करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जी एस टी में जो गरीब इंसान खाता है, आटा, चावल, दाल, घी, तेल, चीनी, चाय, दही, दूध, ये सब कुछ टैक्स फ्री किया गया, यहां तक कि कुछ बिस्किटें भी टैक्स फ्री करी गई है ताकि तुम जैसे गरीब लोगों को तकलीफ ना हो। हाँ, वो अलग बात है कि shehla rashid को किसी मॉल में से जाके ब्रांडेड कपड़े खरीदने हैं और फिर इसको जी एस टी देने में तकलीफ हो रही है, तो वो अलग बात है। वो अलग बात है कि shehla rashid को अपनी कैंटीन का खाना ना खा के किसी फाइव स्टार होटल में जाके खाना खाना है और फिर जी एस टी देना है, तो वो बात अलग है। तो तो फिर तुम गरीबों की कैटेगरी में नहीं आती हो, तो फिर अपनी बकवास अपने पास में रखो। तो ये जी एस टी वाले ताने हैं ना, किसी ऐसे इंसान के सामने मारना, हम लोगों के सामने तो कतई ये नहीं चलना है। और मास्टर ले मास्टरी करके बैठी हूं मैं इन सारे सब्जेक्ट्स में। फिर इस बंदी ने जो इसको असल बात कही गई थी, फिर ये असल बात पे इसको जी एस टी के नाम पे टोंट मारना था, इसलिए इसने टोंट मारा। फिर ये असली बात पे आई, इसने कहा कि तीन से चार साल में नर्सरी पूरी होती है। मैं डॉट टू डॉट पढ़ रही हूँ। सोलह साल तक दस पास करते हैं, अठारह साल तक बारहवीं पास होती है, इक्कीस साल तक बी ए पास होती है। बंदी के का दिमाग देखो आप, बाईस साल तक बीटेक होती है, चौबीस साल तक एम बी बी एस होती है, छब्बीस साल तक एम ए होती है, अट्ठाईस साल तक एम फिल होती है, और फिर पी एच डी अगर किसी को करनी है तो तीन चार साल और। मतलब मैं आपको बता दूं कि shehla rashid की इस वक्त उम्र मेरे ख्याल से थर्टी टू या थर्टी थ्री है, ठीक है। मेरी और उसकी उम्र में कुछ ज्यादा फर्क नहीं है, बट इकतीस की तीस इकतीस की उम्र में तो मैंने अपने ही पैरों पर, मैंने ना तो अपने परिवार मायके वालों से कुछ लिया है, मैं बता दूं ना अपने ससुराल वालों से कुछ लिया है, ना ही इनकी तरह मुफ्त की खैरात में मैं पली बड़ी हूँ बारह साल की उम्र में। अब मेरी बात है ना थोड़ी सी यहाँ पे कड़वी जरूर लगेगी shehla rashid को, तो अब मैं shehla rashid को इस बात पर जवाब दे दूं। और इसमें shehla rashid ने यह कहा था कि ये जो एंटी इंटेलेक्चुअल गैंग है, यानी कि हम लोग खुद को इंटेलेक्चुअल समझ रही है ये बंदी, सेल्फ प्रोक्लेम्ड इंटेलेक्चुअल, और हम एंटी इंटेलेक्चुअल गैंग है जो इनकी पढ़ाई के पीछे पड़े। अब बेटा मैं है ना तुम्हारी पढ़ाई के पीछे नहीं पड़ी, मुझे दिक्कत तुम्हारी हरकतों से। इनकी हरकतें पहले आप सुन लो और उसमें फिर मैं आज थोड़ा सा कड़वा बोलूंगी। बेशक shehla rashid, hardik patel और kanhaiya kumar जैसे मुफ्तखोरों को बुरा भी लगेगा, पर लगे तो मेरी बला से, क्योंकि सच बोलने में तो मैं, जैसे hardik patel बोलता है ना कि वो किसी के बाप से नहीं डरता, तो हम लोग भी जब तुम गलत करके किसी के बाप से नहीं डरते हो तो हम सच करके तो बाप के बाप से भी नहीं डरते। तो अब तुम सुनो, इन लोगों को दोस्तों पिछहत्तर प्रतिशत अटेंडेंस जे एन यू में कंपलसरी कर रहे, उससे दिक्कत है। उसके सामने ये ये लोग जे एन यू यूनिवर्सिटी के कैंपस में नहीं होते, ये आपको जंतर मंतर पर ज्यादा दिखाई देंगे। ये पढ़ने के बहाने पढ़ाई नहीं करते, ये क्या करते हैं मैं आपको बताती हूँ। shehla rashid को चाहिए कि पचहत्तर परसेंट अटेंडेंस ना भरे, हम लोगों के पैसों पे वो पढ़ाई करे, पढ़ाई के नाम पर मटर गश्तियां करे, बाकायदा बोल रही हूं मैं, जाओ चौड़े में। ये चाहती है कि ये लिव इन रिलेशनशिप वाला जो इनका प्रोटेस्ट है वो चले, मतलब कि ये चाहती है कि पढ़ाई के नाम पर वहां पे पढ़ना वढ़ना तो एक साइड में रहा, जंतर मंतर पर बैठते हैं, लिव इन रिलेशनशिप के प्रोटेस्ट करते हैं। फिर इन्होंने किस ऑफ लव प्रोटेस्ट किया, शायद किसी को नहीं पता होगा किस ऑफ लव प्रोटेस्ट क्या है। तो किस ऑफ लव प्रोटेस्ट इन्होंने ये किया था कि जितनी भी पब्लिक प्लेस है दिल्ली में, वहां जाके जे एन यू के छात्र और छात्राएं खुले में स्मूच करेंगे। मैं shehla rashid को ये कहना चाहती हूँ कि बेटा तू हमारी बच्चियों को बिगाड़ रहे हो, तुम्हें अगर स्मूच करना है, मैं तो कहती हूँ स्मूच क्या, तुम खुले में नंगे हो जाओ, पर सबसे पहले अपने घर में जाओ, अपने माँ बाप के सामने, क्योंकि जो तुम दुनिया को दिखाने निकले हो पहले अपने घर में अपने घर वालों को इकट्ठा करके अपने माँ बाप के सामने तो करो। उस लड़के या लड़की के साथ स्मूच, नंगा होके घूमना है तो घर में तो पहले नंगे हो जाओ अपने माँ बाप के सामने, फिर दुनिया में किसी और के पेरेंट्स के सामने अपनी ये गंद लेके जाना। खुद के घर वालों के सामने नहीं करते। इनके घर वाले बहुत छोटे से गांव में बड़ी ही वैसी परिस्थिति में रहते हैं, उनको तो बेचारों को कुछ पता भी नहीं होता है। उनको लगता है बच्चे पढ़ने जा रहे हैं, हमारे बच्चे पी एच डी कर रहे हैं। इनके बच्चे पी एच डी नहीं करते। इनके बच्चों को चाहिए खुले में स्मूच करने की छूट, इनके बच्चों को चाहिए खुले में नशा करने की छूट, इनके बच्चों को चाहिए खुले में। जे एन यू में आपको ड्रग्स, अफीम, नशा इतना पर्याप्त मात्रा में मिलेगा और इन लोगों की बैग में आपको किताबें नहीं मिलेगी, किताबों से ज्यादा तो इनकी बैग में आपको कॉन्डम्स मिलेंगे। इन लोगों को लिव इन रिलेशनशिप चाहिए। मतलब जे एन यू में क्या है मैं आपको बता देती हूँ, खाना फ्री है, रहना फ्री है, लॉन्ड्री फ्री है, रूम फ्री है, इनको जो रूम जो स्टूडेंट को मिलता है वो रूम फ्री है। तो क्या होता है, खाना पीना रहना सब कुछ फ्री है, रूम में अय्याशियां कर लेते ये लोग। लिव इन रिलेशनशिप मनाओ, हमको कोई दिक्कत नहीं है। मेरी बला से जब तुम्हारे पेरेंट्स को कोई दिक्कत नहीं है, आपस में तुमको प्रॉब्लम नहीं है, तो हमें तो कतई प्रॉब्लम नहीं है। फिर ये चाहते हैं कि इनको फिर हम बोले भी ना, और ये पढ़ाई तो कर ही नहीं रहे, इसके अलावा ये ये सारी हरकतें तो करते हैं, देशद्रोही हरकतें भी करते हैं। इनकी हरकतें होती है कि ये अफजल की बरसी मनाते हैं, ये भारत की बर्बादी के नारे लगाते हैं। ये कश्मीरी shehla rashid चाहती है कि कश्मीर को आजाद कर दिया जाए, तो बेटा इतनी कश्मीर की आजादी की तुम्हें पड़ी है तो हम हिंदुस्तानियों के पैसों पे क्यों पल रही हो? जाओ ना और पाकिस्तान से पैसे मांगो ना तुम, और करो अपनी पढ़ाई पूरी। हमारे पैसों पर पलते हैं, हमारे टुकड़ों पर पलते हो और हमारे बाप बनने की तुम कोशिश करते हो। तो shehla rashid तुम तुम्हारी तो कोई औकात ही नहीं है। जिस दिन अपनी औकात बना लो ना उस दिन ये बात करना। और तुम्हारी जो ये गंद है ना, पढ़ने जाते ना तो हम लोग सपोर्ट करते, तुम पढ़ाई नहीं करते हो, पढ़ाई के नाम पे तुम गंद मचाते हो। तुमको चाहिए ये सारी आजादी। समाज में तुम लोग ने पूरी गंद मचा के रखी हुई है, बच्चियों को बिगाड़ के रखा हुआ है, वहां पे जॉब की तरह चिपक गई हो, लीच की तरह तुम चिपक गई हो, और फिर बोलती हो कि हाँ सबको सीट नहीं मिल रही, क्योंकि तुम जैसे लोग सालों से उस सीट को हथिया के बैठे हो, उस पर कब्जा करके बैठे हो, तो जो डिजर्विंग स्टूडेंट है उसको भी सीट नहीं मिलती है। और फिर बड़े चौड़े में होकर ये shehla rashid ट्वीट करती है कि इसका वाइवा का एग्जाम पोस्टपोन्ड हो गया है, तो भक्तों हमारी और तुमको इस बार का टैक्स भरना पड़ेगा हमारी फीस के लिए। इतने बेशरम, इतने निकम्मे, इतने निठल्ले। गलती इनकी परवरिश में है कि इनके माँ बाप ने अपनी औलाद को पैदा तो कर लिया पर ध्यान नहीं दिया। इसलिए ध्यान नहीं दिया क्योंकि ये कम्युनिस्ट लोग कहते हैं ना, लड़कियां भी दारू पी के टल्ली हो जाओ, लड़के भी दारू पी के टल्ली हो जाओ, बच्चे कहाँ पल रहे हैं, कहाँ बढ़ रहे हैं, बड़े होके ये hardik patel, shehla rashid और kanhaiya kumar बन जाते हैं। जिग्नेश मेवानी छूट गया, वो आया नहीं था, इसलिए बेवजह उसका नाम लेकर वक्त बर्बाद करने में मतलब नहीं है। लेकिन हम लोग है ना, हम हम जनरल कैटेगरी वाले, सुन लो बड़ी तकलीफ हो रही है, आज मैं बोल ही देती हूँ। बचपन से है ना हम मेहनत करते, बारह साल की मेरी उम्र थी ना, तब से हमारा संघर्ष शुरू हो गया था। हमने कॉरेस्पॉन्डेंस एग्जाम दे के पढ़ाई करी है। हम हमारी हम ट्यूशन की फीस भी हम खुद भरते थे, हमारे स्कूल की फीस भी हम खुद भरते भरते थे, सरकारी स्कूल में पढ़ते थे हम लोग, और हमारा सारा खर्चा हम खुद उठाते थे। अट्ठारह साल की उम्र से काम करने लग गई हूँ, बारह साल की उम्र से संघर्ष शुरू हो गया था। हार्दिक की जितनी उम्र नहीं है ना, चौबीस साल की, इतना मेरा संघर्ष हो गया है जीवन का। छत्तीस की मेरी उम्र होने आई है, बहुत जल्द मैं छत्तीस कंप्लीट कर लूंगी। तुम्हारी तरह भीख नहीं मांगी, तुम्हारी तरह शॉर्टकट में पैसे नहीं बनाए, पढ़ाई करी और फटाफट ग्रेजुएशन कंप्लीट करी और काम धंधे पे लगे हम लोग। इनफैक्ट ग्रेजुएशन करते करते ही हमने काम धंधा किया था। तुम्हारी तरह मुफ्त की रोटियां नहीं तोड़ी, किसी पे बोझ नहीं बने। क्या कसूर हमारा अगर हमने जनरल कैटेगरी में जन्म ले लिया? बड़ा तुम गालियां बकते हो वहां पे ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य को। हमारा क्या कसूर है कि मैंने, मेरा क्या कसूर, मैंने ब्राह्मण कुल में जन्म लिया तो किसने तुम्हें हक दिया गाली देने का? कोई तुम्हें गाली दे देगा तो तुम एट्रोसिटी की केस कर दोगे, और हमें खुलेआम गाली देते हो तो कुछ नहीं। वाह, क्या दो दोगलापन है तुम लोगों का। तुम जैसे लोगों को चुल्लू भर पानी में के में डूबने के लायक भी नहीं हो, उसमें मरने के लायक भी नहीं है तुम लोग। अब ये इसने इस वाली shehla rashid वाली ये जो बात थी, उस उसके बाद में उसी संदर्भ में कन्हैया ने shehla rashid का साथ दिया और साथ देते हुए ये राहुल कंवल से कहता है महिलाओं की बात पर कि जशोदा बहन से, नोट करिएगा ये वर्ड, जशोदा बहन के साथ भी तो अन्याय हुआ है। अब मैं है ना इसमें इसको बता दूं कि कन्हैया, अब जब तुमने जशोदा बहन का नाम ले लिया है ना, फिर तुम कहोगे कि तुम पे पर्सनल अटैक होते हैं। तुम देश के प्रधानमंत्री पे पर्सनल अटैक करते हो तो कुछ नहीं है, जब तुम पे पर्सनल अटैक होते हैं तो तुम्हें तकलीफ हो जाती है। अब तुम सुनी लो, बहुत लोग जशोदा बहन की बात करते हैं ना, आज सुन लो। तुम लोग जब ये जे एन यू में कहते हो कि तुम लिव इन रिलेशनशिप में रहना चाहते हो, किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए, तो जब तुम लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हो अपने म्यूचुअल कंसर्न से, ऑब्वियसली सोसाइटी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो उसी तरह से Narendra Modi जी और जशोदा बहन म्यूचुअल कंसर्न से अलग हो जाते हैं, तो क्यों तुम्हारे पेट में दर्द हो रहा है? तुम्हें खुले में स्मूच करने की आजादी चाहिए, उससे किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। पर यहाँ हस्बैंड वाइफ अपने म्यूचुअल कंसर्न से अलग हो रहे हैं, दोनों ने डिवोर्स भी नहीं लिया, दोनों ने दूसरी शादी भी नहीं की। तुम्हें तो सवाल उस बंदे से करना चाहिए जो तीन तीन शादियां करके बैठा है और जिसकी बीवी दिल्ली के एक होटल में सुसाइड कर लेती है, जिसकी रहस्य में मौत हो जाती है और जिसमें ये लोग सी बी आई को, पुलिस को सबका मुंह दबा देते हैं। इंक्वायरी अभी भी चालू है, अभी भी आपको ये इंक्वायरी देखने को मिलेगी। उससे तुम सवाल नहीं करते, पर्सनल हो रहे हो ना। अब मैं पर्सनल होती हूँ। दिग्विजय सिंह से तुमने सवाल नहीं किया, उस दिग्विजय सिंह से जिसने पोते की उम्र की लड़की से शादी कर ली, तब तुम कहते हो कि उसका खुद का मैटर है, लोगों को बोलना नहीं चाहिए। तो जशोदा बहन और मोदी के मामले में उनका खुद का मैटर है, तुम्हें किसने हक दिया बीच में बोलने के लिए? दोनों म्यूचुअल कंसर्न से अलग रह रहे हो और जशोदा बहन ने हजारों दफे ये स्टेटमेंट दे दिया है कि वो अपनी मर्जी से अलग हुई है, Narendra Modi ने उसको अलग नहीं किया। चाहो तो तुम यूट्यूब में वो वीडियो भरे पड़े हैं, जाके वो वीडियो देखो, पर तुम्हें उस पर पर्सनल अटैक करना है तो तुम पर भी पर्सनल अटैक होंगे। जाके सवाल करो उन कांग्रेसियों से जो जिनकी गुप्त तरीके से शादी हुई, जिनकी कोई पहचान नहीं हुई, जिनका पास्ट क्या था कोई जानता नहीं, जो पहले कौन सी जात और कौन से धर्म के थे, जो इटली में क्या धंधे करते थे, हिंदुस्तान में आके बड़े महान बन रहे हैं, जाके सवाल उनसे करो। फिर कन्हैया ने मोदी पर आरोप लगाते हुए कहा कि मोदी खुद आइडेंटिटी पॉलिटिक्स करते हैं, वो कहते कि मैं पिछड़ी जाति से हूं, मैं चाय वाला हूं, इसलिए मुझे वो, तो मैं इसमें भी कन्हैया को जवाब दे दूं कि मोदी जी ने आज तक कभी पिछड़ी जाति की बात तब तक नहीं कही है जब तक उन पर लांछन नहीं लगे। गुजरात चुनाव में जब कांग्रेस के एक नेता ने उनको, मणिशंकर अय्यर ने उनको नीच जाति का बोल दिया था, नीच इंसान बोल दिया था। इस संदर्भ में मोदी जी ने गुजरात चुनाव के वक्त अपनी रैली में ये बात कही थी कि मुझे इसने निम्न वर्ग का, मैं क्योंकि मैं निम्न वर्ग से, मैं पिछड़ी जाति से आता हूं, इसलिए इसने मुझे नीच आदमी कहा। और मेम्स तुमने बनाए थे चाय वाला के, कांग्रेस के वेरीफाइड अकाउंट से वो मेम्स बनकर हर जगह स्प्रेड हुए थे कि तू जाके चाय बेच, उसको चाय वाला तुमने बोला। तो फिर वो उसने उसी संदर्भ में इसका रिप्लाई दिया था। तो उसने इसमें कहां से आइडेंटिटी पॉलिटिक्स आ गई? आइडेंटिटी पॉलिटिक्स उसको कहते हैं जब shehla rashid पंद्रह प्रतिशत महिलाओं को पार्लियामेंट में रिजर्वेशन दिलवाने की बात करते हैं। आइडेंटिटी पॉलिटिक्स उसको कहते हैं जब जिग्नेश मेवानी सिर्फ दलित की बात करता है। आइडेंटिटी पॉलिटिक्स उसको कहते हैं जब hardik patel सिर्फ पटेलों की बात करता है। आइडेंटिटी पॉलिटिक्स उसको कहते हैं जब ये सपा वाले सिर्फ मुसलमान अपीजमेंट की बात करते हैं, मुसलमानों की बात करते हैं। आइडेंटिटी पॉलिटिक्स उसको कहते हैं जब कांग्रेस सिर्फ अपीजमेंट पॉलिटिक्स करती है। आइडेंटिटी पॉलिटिक्स उसको कहते हैं जब ये कम्युनिस्ट लोग कम्युनल करते हैं हर चीज को, उसको आइडेंटिटी पॉलिटिक्स कहते हैं। आइडेंटिटी पॉलिटिक्स ना तो कभी RSS वालों ने करी है, ना कभी भाजपा ने करी है, ना कभी मोदी जी ने करी है, ना ही कभी कोई लीडर ने करी है। इनका पहले से ही संघियों का एक चीज था हिंदुत्व, और वो उसी बात पर अड़े। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो सिर्फ हिंदुत्व की बात करते हैं, उन्होंने सारे धर्म को सम्मान दिया है। गुजरात में मोदी जी इतने साल तक मुख्यमंत्री बनकर रहे, कौन से मुस्लिम को प्रॉब्लम हो गई ये बताओ। इनफैक्ट गुजरात का मुस्लिम का पर कैपिटा इनकम हर एक मुस्लिम की, इंडिया के जितने भी मुस्लिम है उसमें देखा जाए तो एवरेज गुजरात के मुस्लिम अच्छा कमाते हैं। गुजरात के मुस्लिमों की एजुकेशन भी इंडिया की एजुकेशन के कंपेयर में परसेंटेज वाइज ज्यादा है। तो उन्होंने कब अपीजमेंट करी, कब आइडेंटिटी पॉलिटिक्स करी? बदतमीजों की तरह बैठ जाते हो मंच में, और तुम जैसे घटिया लोगों को ये ये तुम्हारे जो ससुराल वाले वो तुम्हें बुला भी लेते हैं, और तुम तुम लोगों की तारीफों के पुल भी बांध लेते हैं, तुम लोगों को हाईलाइट भी कर देते हैं पूरे इंडिया में, और तुम लोगों को है ना चढ़ा देते हैं और तुम लोग चढ़ जाते हो। तुम जैसे गद्दारों को को जूते मारने चाहिए चौराहे पे खड़े रख के, किसी मंच पर बैठने के लायक नहीं हो तुम। फिर राहुल कंवल ने, अब इसके बाद देखो ये फिर नेक्स्ट क्वेश्चन मैं लेती हूँ। इस राहुल कंवल ने हार्दिक को सवाल करने से पहले हार्दिक की बड़ी तारीफ करी। अरे अब हार्दिक का हार्दिक जी का वक्त आ गया है। हार्दिक जी गुजरात के बहुत ही प्रसिद्ध लीडर है, इनको कहाँ कहाँ से सुनने आते लोग, ये इतने फेमस है, अब जरा इनसे भी सवाल पूछ ले। ये राहुल कंवल किसी और की तो भैया तूने तारीफ नहीं करी, हार्दिक से तेरा बड़ा याराना है, वो तो मैं जानती भी हूँ राहुल कंवल जी, क्योंकि गुजरात में जब गुजरात इलेक्शन के वक्त आप गुजरात में आए थे रिपोर्टिंग करने, और hardik patel की ही बुलेट के पीछे बैठकर आपने जो ये अहमदाबाद का पूरा भ्रमण किया है, मैं अच्छे से जानती हूँ कि आपके hardik patel से कितना याराना है। लेकिन राहुल कंवल जी एक मुफ्त की सलाह देती हूँ, जिस जगह जिस कुर्सी पे बैठे हो ना उसकी मर्यादा रख लो। एटलीस्ट उस एक घंटे के लिए तो आप न्यूट्रल हो जाते तो थोड़ी सी इज्जत कमा लेते, लेकिन यहाँ पे भी आपने इज्जत अपनी और कम कर दी। खैर ये हमारा विषय नहीं है।
और इसको hardik patel की तारीफों के पुल बांधते हुए hardik patel से राहुल कंवल ने यह सवाल किया कि आपकी पॉलिटिक्स ऐसा लग रहा है कि एंटी BJP एंटी मोदी है। इसमें hardik patel ने जवाब दिया, BJP मोदी ने गुजरात में पटेलों पर अत्याचार किया है। ये एक जवाब था, मैं इसके तीन जवाब क्लब करके जवाब दूंगी। दूसरा था कि निर्दोषों पे गोलियां चलाई। तीसरा, हार्दिक पर, पटेल पर केस करवाए, उसको हर हफ्ते दो बार तारीखों पे जाना पड़ता है। और मोदी जी आइडेंटिटी पॉलिटिक्स करते। तो आइडेंटिटी पॉलिटिक्स पर तो मैंने रिप्लाई कर ही दिया है, लेकिन इसकी ये जो तीन चार बातें थी उस पर मैं रिप्लाई कर दूं। दंगे करवाए, आरक्षण की आड़ में करोड़ों की प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचा दिया, आरक्षण की आग में करोड़ों की प्रॉपर्टी को जला दिया, राजद्रोह का मुकदमा तुझ पर इसलिए हुआ है कि क्योंकि तुम्हारे खिलाफ प्रूफ मिले थे, वो सारे फोन रिकॉर्डिंग्स है पुलिस के पास में, सी बी आई के पास में, जिसमें तुम राजद्रोह साफ साफ कर रहे हो, वो पता चल रहा है। चौदह लोगों की जान गई ना, उसका जिम्मेदार भी तुम थे एकमात्र। और तुम्हें लगता है कि हम लोग तुम्हें, हम गुजराती मिलके तुम्हें आले में बिठा के तुम्हारी पूजा करें, ऐसा तुमने कोई काम किया है? तुमने जो काम किया है ना उसका ही फल। और इनफैक्ट तुम जैसे लोग तो अभी बाहर घूम भी रहे हो जमानत पे, तुम जैसे लोगों को तो जम, जमानत भी नहीं मिलनी चाहिए और आजीवन कारावास मिलना चाहिए और इतने कोड़े पड़ने चाहिए, इतने कोड़े पड़ने चाहिए। चौदह लोगों की जान चली गई, करोड़ों की प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचा दिया। दो हज़ार दो के बाद एक भी दंगा गुजरात में नहीं हुआ था, अशांति फैला दी तुमने गुजरात में दो हज़ार पंद्रह में, और बकवास करते हो यहाँ पे आके फालतू की। फिर इसमें hardik patel एक बात ये कहता है कि जब मोदी जी गुजरात में थे तो वो हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम करते थे, और क्योंकि देश के प्राइम मिनिस्टर बन गए तो अब हिंदू और मुस्लिम एकता की बात करते। क्यों भैया, दर्द हो रहा है पेट में? मोदी जी जब गुजरात में भी थे तो कभी किसी मुसलमान को तकलीफ होने नहीं दी, सबकी ही बात करी, साढ़े छह करोड़ गुजरातियों की ही बात करी। आज जब देश के प्रधानमंत्री है तो वो सवा सौ करोड़, एक सौ तीस करोड़ देशवासियों की ही बात करते हैं। और रही सवाल हिंदू मुस्लिम की, तो हिंदू मुस्लिम कौन कर रहा है ना, वो सबको पता है। मोदी जी प्रधानमंत्री बनने के बाद जितना मुसलमान की महिलाओं के लिए और मुसलमानों के लिए किया है ना, आज तक किसी पॉलिटिशियन ने नहीं किया है। सिर्फ उनका इस्तेमाल ही किया है, उनकी वोट बैंक पॉलिटिक्स ही करी है, उनका शोषण ही करा है। ये सब है ना बकवास बातें करना नहीं। फिर इसी संदर्भ में ये बंदा कहता है कि उन्हीं की पार्टी के योगी जी, इतना झूठा, इतना फ्रॉड है ये बंदा, मैं प्रूफ दूंगी इसका भी। उन्हीं की पार्टी के योगी जी कहते हैं, अभी योगी जी ने हो ये आ, होली पर कहा था, होली के बाद उन्होंने अपनी विधानसभा में कहा था कि मैं हिंदू नहीं हूं, मैं ईद नहीं मनाता हूं, ठीक है। इसके बाद भी योगी जी ने कहा था ये कि मैं हिंदू नहीं हूं, मैं ईद नहीं मनाता हूं, लेकिन जितने भी धर्म है मैं उनकी रिस्पेक्ट करता हूं, उनके फेस्टिवल की रिस्पेक्ट करता हूं, और हमारे हर एक लोगों को सुरक्षा मुहैया करवाना हमारी जिम्मेदारी है। तो इनके भी त्योहार होंगे तो मेरी जिम्मेदारी बनती है, भले मैं ना मनाऊं लेकिन मैं उनको पूरी पूरी सुरक्षा दूंगा। ये योगी जी का स्टेटमेंट है, गूगल कर लो, मिल जाएगा।
इस hardik patel ने क्या ट्विस्ट किया वहां पे मंच पे बैठ के, एक नंबर का झूठा और फ्रॉड। अगर कोई वकील है तो केस करो इस पे, कोई यूपी से मुझे देख रहा है तो केस करना, क्योंकि यूट्यूब पे योगी जी का ये भाषण अवेलेबल है, गूगल में अवेलेबल है, जिसमें योगी जी ने एग्जैक्टली ये, मैं वर्ड टू वर्ड कह रही हूँ, एग्जैक्टली ये कहा था कि मैं हिंदू हूं, मैं होल मैं होली खेलता हूं, लेकिन मैं ईद नहीं मनाता हूं, लेकिन जो ईद मना रहे हैं उनको भी मैं सुरक्षा दूंगा। इसमें hardik patel ये कहता है कि मुझे खुशी तो इस बात की होती जब योगी जी ऐसा कहते हैं। इनफैक्ट योगी जी ने ऐसा ही कहा। इनफैक्ट तो इस बदतमीज ने योगी जी की बातों को कॉपी करके, ट्विस्ट करके, वहां पे झूठ बोल के योगी जी के शब्द अपने मुंह में लेके वहां पे उगले हैं, और इसको लगता है कि हम मूर्ख हैं और हमको समझ में नहीं आएगा। एक्चुअली क्या है ना, ये जो Debate वाले है ना, ये कॉन्क्लेव वाले, ये मुझे नहीं बुलाते, क्योंकि मैं आपको बताती हूँ, एबी एबीपी की जो कॉन्क्लेव हुई थी ना, उसमें मुझे बुलाया तो मैंने बैंड बजा दी थी बुरी तरीके से, क्योंकि मैं है ना डिफेंस का नॉलेज लेके बैठी हूँ, क्योंकि मैं फाइनेंस मिनिस्ट्री का भी नॉलेज लेके बैठी हूँ, मुझे इकोनॉमिक, हमारी जो इकोनॉमी से रिलेटेड जो देश की सिचुएशन है वो मुझे पता है, आंकड़े मेरे मुंह पे है, क्योंकि मैं वर्किंग वुमेन हूँ, इनके जितनी पढ़ी लिखी नहीं हूँ, ग्रेजुएट करा है, लेकिन मुझे इस चीज का नॉलेज यूं है इसलिए है क्योंकि मैं फाइनेंस इंस्टीट्यूट से बिलोंग करती हूँ, स्टॉक मार्केट का मेरा बिजनेस है, यहाँ तक कि मुझे फॉरेन पॉलिटिक्स का भी नॉलेज है। तो ये लोग मुझे इसलिए नहीं बुलाते हैं क्योंकि मुझे इस सब चीज का नॉलेज है और मैं वहीं पर इनकी धज्जियां उड़ा देती। इस शैला ने जो आशिफा बानो वाली बात करी, आठ साल की बच्ची का, जिसमें झूठा इल्जाम लगा दिया इसने हिंदू लड़के पे, मैं वहां पे भी अगर मैं होती तो मैं उसको काउंटर करती, क्योंकि मैं ये इंसिडेंट जानती हूँ। इस बंदे ने योगी जी को भी लेके गलत बात करी, पर होपफुली शायद उस वक्त जो BJP के वहां मंच पे बैठे थे उनको ये बात ध्यान में नहीं आई होगी। अगर मैं होती तो मैं डेफिनेटली वहां टोकती और वहां मैं बोलती कि इस झूठे फ्रॉड को मैं वहीं रोकती। एनीवेज, अब ये मैं इसको ये बता दूं हार्दिक को कि हिंदू मुस्लिम की बात कर रहे हो तुम इस चीज में, और तुमने कहा कि हिंदू मुस्लिम करते हैं, तुम ममता की गोद में जाके बैठे हो, कभी अपनी ममता बानू को भी पूछो कि वो क्यों हिंदू मुस्लिम करती है। ये इंसान अभी ईद और होली का एग्जाम्पल देता है, ईद और होली का, ये इंसान ये एग्जाम्पल नहीं देता कि जब मुहर्रम था और मूर्ति विसर्जन की बात आई थी, दुर्गा मूर्ति विसर्जन की, तो ममता ने साफ साफ इनकार कर दिया था कि मुहर्रम वाले दिन मूर्ति विसर्जन नहीं कर सकते, अगले दिन करना पड़ेगा। फिर हिंदू लोग हाईकोर्ट में भी गए, हाईकोर्ट ने भी ममता को लताड़ा इस बात पे, और उन्होंने कहा कि सबको अपना त्योहार मनाने की पूरी पूरी इजाजत है और हिंदू मूर्ति विसर्जन उसी दिन करेंगे। फिर ये ममता ने कहा कि मैं किसी कोर्ट के ऑर्डर ऑर्डर को नहीं मानती और मूर्ति विसर्जन उस दिन नहीं होगा, और इस ममता ने उस दिन मूर्ति विसर्जन करने नहीं दिया। कम से कम योगी जी और मोदी जी ने भाजपा का एक ऐसा स्टेट बता दो, ओपन चैलेंज देती हूं मैं तुम्हारे मुंह पे, जो भी एंटी लोग अभी मुझे देख रहे हैं, जो भी ये मुस्लिम लोग मुझे देख रहे हैं, या जो भी ये हार्दिक अल्पेश जिग्नेश शैला के जो गुलाम लोग हैं या कांग्रेस के गुलाम लोग हैं, एक ऐसा भाजपा का स्टेट बता दो जहां पर किसी मुसलमान को उनका त्योहार मनाने से रोका गया हो। क्यों पश्चिम बंगाल में हमारे साथ ऐसा हुआ और क्यों आप लोग कुछ नहीं बोले? क्यों कश्मीर में हमारे साथ ऐसा बार बार होता है कि वहां के हिंदू त्योहार नहीं मना सकते हैं और तब कोई कुछ नहीं बोलता है, और यहाँ पे बड़े आगे बकवास करने। चैलेंज फेंकती हूँ, मुझे दिखा दो एक ऐसा भाजपा का स्टेट की जहां पर मना करा हो मुसलमानों को उनका त्योहार मनाने से, आ गए बड़ी बकवास करने। दरअसल तो अपीजमेंट पॉलिटिक्स और राजनीति तुम लोग करते हो, भाजपा ने नहीं कि भाजपा जो है वो बोलती है और हाँ हूं मैं समर्थक मोदी जी की और बोलती हूँ मुंह पर कि हूं समर्थक, क्योंकि सही इंसान को समर्थन कर रही हूँ, तुम्हारे जैसे बिकाऊ गलत लोगों का समर्थन नहीं कर रही हूँ, देश के गद्दारों का समर्थन नहीं कर रही हूँ, पाकिस्तान और चाइना से यारी निभाने वालों का समर्थन नहीं कर रही हूँ, अलगाववादी और आतंकवादियों और पत्थरबाजों का समर्थन करने वालों का मैं समर्थन नहीं कर रही हूँ। फिर कन्हैया ने कहा कि कांग्रेस के लोग BJP में जा, हाँ एक क्वेश्चन अभी ये बहुत चल रहा है तो आज चलो मुझे लगता है मौका आ ही गया है। फिर कन्हैया ने ये एक सवाल सामने करा कि कांग्रेस के लोग BJP में जाके सदाचारी कैसे हो जाते हैं, और इसी सवाल पर शैला ने कहा कि गोवा, मेघालय, मणिपुर की बात करते हुए शैला बोली कि BJP एम एल ए खरीदकर सरकार बनाती है, जैसा गोवा, मेघालय, मणिपुर में किया। फिर शैला ने कहा कि आ, नीतीश और लालू के साथ भी बिहार में ऐसा ही किया भाजपा ने। और फिर ये बोली कि कांग्रेस के जीते हुए एम एल ए को मिनिस्ट्री देती है भाजपा खुद में बुला के। तो अब मैं है ना इनको अच्छे से जवाब दे दूं। कन्हैया और शैला ने ये सवाल उठाया है तो कन्हैया और शैला को कह दूं कि आप दोनों तो हो कम्युनिस्ट, आप लोग तो कहते हो कि आप लेफ्ट आइडियोलॉजी को को रिप्रेजेंट करते हो, तो यहाँ पे आप लोग कांग्रेस की क्यों बात कर रहे हो? आप क्या कांग्रेस के प्रवक्ता हो या आप कांग्रेस के कार्यकर्ता हो? तो यहाँ पे ही पता चलता है दोस्तों कि ये कोई लेफ्ट विंग वाले नहीं है, ये सब कांग्रेस के ही मुखौटे हैं, कांग्रेस के ही पपेट है जो हर जगह एटलीस्ट हम फेयर तो है। मैं कहती हूँ कि मैं हूँ मोदी की समर्थक, मैं कहती हूँ कि मैं हूँ संघी, मैं सपोर्ट करूंगी उनको। तुम्हारा दोगलापन तो देखो कि तुम कम्युनिस्ट होकर कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी को फॉलो करके लेफ्ट विंग के होके कांग्रेस की यहाँ पे बात कर रहे हो कि कांग्रेस के एम एल ए खरीद रही है या गोवा, मेघालय, मणिपुर की तुमने बात करी। तो अब सुनो मेरी बात, नरेश अग्रवाल की बात करते, बहुत लेटेस्ट इशू है और काफी लोग चाहते थे कि मैं इस इशू पे बोल दूं। तो मैं एक बात बोलूं, जब मुस्लिम हिंदू को कन्वर्ट करता है तो कोई इशू नहीं है, जब कोई क्रिश्चियन हिंदू को कन्वर्ट करता है तो कोई इशू नहीं है। और हमने एक सपा वाले को संघी क्या बना दिया, तुम्हें तकलीफ हो गई। संघ तो कहता ही है कि ज्यादा से ज्यादा लोग आए और हमारे साथ जुड़े, भाजपा तो कहती है कि ज्यादा से जो ज्यादा लोग आए और हमारे साथ में जुड़े, और कोई अगर भाजपा में आना चाहता है और जिसमें भाजपा का भी फायदा हो रहा है तो उसमें गलत क्या है? Everything is fair in love and war. और अगर अगला इंसान भाजपा की शर्तों पर, संघ की शर्तों पर, उनकी आइडियोलॉजी को अपनाकर आना चाहता है तो उसमें गलत क्या है? और यहाँ पे तो हमारा फायदा है, हम नहीं चाहते कि राज्यसभा में जाए मायावती, हमें उसको नहीं भेजना है राज्यसभा में। एक तरफ आप कहते हो, इसमें सबकी मैं एक साथ बात कर रही हूँ, जो मोदी सपोर्टर्स है उनकी भी और खिलाफ है वो तो खैर सुन ही रहे हैं।
कि एक तरफ हम बात करते हैं कि हमें ये भी चाहिए, हमें वो भी चाहिए, लेकिन हमारी राज्यसभा में बहुमति नहीं है। बहुमति हमको राज्यसभा में चाहिए, उसके लिए हम ये सब कर रहे हैं, तो उसमें क्या गलत है? श्री कृष्ण ने भी तो कहा था युद्ध से पहले कुरुक्षेत्र में ये बात कही थी श्री कृष्ण ने कि जो कौरव पांडवों की साइड आना चाहते वो आ जाए और जो पांडव कौरव की साइड जाना चाहते वो जा चले जाए, क्योंकि एक बार शुरू हो गया युद्ध तो फिर कोई भाई भतीजा या रिश्तेदार नहीं रहेगा। तो उसमें क्या गलत हो गया अगर उन्होंने कह दिया? और नरेश अग्रवाल जो है वो भाजपा की टर्म्स एंड कंडीशन, उनकी शर्तों के आधार पर आना चाहता है, तो उसमें गलत क्या है? कोई कोई गलत नहीं है। हमें चाहिए राज्यसभा में बहुमति और जो भी आएगा, मैं तो इनफैक्ट कहती हूँ कि अगर सोनिया गांधी भी संघी बन जाती है तो इससे बड़ी क्या चीज है। हम तो चाहते ही है, जैसे ये इस्लामिक लोग चाहते हैं कि पूरा दे पूरा हिंदुस्तान इस्लाम में कन्वर्ट हो जाए, जैसे ये कैथलिक लोग चाहते हैं कि पूरा हिंदुस्तान कैथलिक बन जाए, वैसे हम भी चाहते हैं कि पूरा हिंदुस्तान संघी बन जाए। क्या गलत है इसमें? खुले में बोल रहे हैं ना, तुम्हारी तरह बंदूक की नोक पर और मीठी बोली पर तो कन्वर्ट नहीं करते किसी को, किसी को जाति से तो कन्वर्ट नहीं किया आज तक हिंदुओं ने। बकवास बातें करते हो, आएगा जिसको हम लेंगे, क्योंकि हमें ताकत मजबूत मजबूत करनी है हमारी, और कांग्रेस का नामो निशान मिटाना है, कांग्रेस मुक्त भारत करना है, और उसके लिए जो भी करना पड़ेगा वो करेंगे। और चाणक्य नीति भी यही कहती है कि दुश्मन को कमजोर करने के लिए उसको कमजोर करना बहुत जरूरी है। तो उनके एम एल ए तोड़ रहे हैं, उसमें क्या गलत है? और रही बात गोवा, मेघालय और मणिपुर की, तो गोवा के की लोकल पार्टीज ने कह दिया था कि वो एक ही शर्त पे भाजपा को समर्थन करेगी अगर मनोहर पारिकर जी चीफ मिनिस्टर बनते हैं तो। तो Manohar Parrikar ji as a chief minister वहां गए, उनकी शर्तें मानी और बन गए। रहा सवाल मेघालय और मणिपुर का, तो वहां की लोकल पार्टी नहीं चाहती थी, उनको नहीं चाहिए था। वहां का यू डी पी और एन पी पी ने साफ साफ मना कर दिया था कि उनको नहीं करना है, उन्हें नहीं कांग्रेस के साथ संकट सरकार बनानी। आ गए, कोई वो छोटे बच्चे तो है नहीं, नाबालिग छोटे बच्चे तो है नहीं कि उनको किडनैप कर कर हम लोग लेकर आ गए हैं या कुछ वैसा कर लिया है, अपनी मर्जी से आए, हमारी शर्तों पे आए। क्यों क्यों प्रॉब्लम हो रही है आप लोगों को? जितने लोग आएंगे उतने लोग लाएंगे। चाहिए हमें राज्यसभा में मेजोरिटी चाहिए, हमें राम मंदिर और उसके लिए जो भी करना पड़ेगा हम करेंगे। सुन लो अच्छे से। अब इसके बाद आ, इस और मैं इनको कहती हूँ shehla rashid और कन्हैया को उल्लू बनाना छोड़ दो, बन जाओ कांग्रेस के प्रवक्ता। अगर इतनी तुम कांग्रेस की आके बातें कर रहे थे मंच से लेफ्ट विंग के होने के बाद भी, इन लोगों ये लोग लेफ्ट विंग के हैं, इन्होंने अपने एक भी लीडर का नाम नहीं लिया। लेकिन मैं कह देती हूँ कि मानिक सरकार भी अगर संघी बनना चाहे तो उसका भी स्वागत है, हम बनाएंगे उसको भी संघी, करेंगे हम कन्वर्ट, बनता है वो तुमसे कर लो जाओ। फिर कन्हैया ने कहा कि <clears throat> आरक्षण सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़ी जाति वालों को मिलना चाहिए अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन। फिर कॉन्स्टिट्यूशन में वो बाबा साहेब की कॉन्स्टिट्यूशन की बात रखते हुए कहता है कि कॉन्स्टिट्यूशन में ये लिखा हुआ है कि we the people of India.
और इसमें ये बोलता है कि इक्वल सोसाइटी होनी चाहिए। तो मैं इसमें भी इसको बोल दूं कि उसी कॉन्स्टिट्यूशन के बाबा साहेब ने ये कहा था कि आरक्षण सिर्फ दस साल तक होना चाहिए। ये नेहरू की राजनीति थी कि उसने ये आरक्षण चलने दिया उसकी वोट बैंक पॉलिटिक्स के लिए। और जहां ये बात कर रहा है कॉन्स्टिट्यूशन के we the people of India, तो yes we are also people of India. हमने जनरल कैटेगरी में जन्म लिया, क्या ये हमारी गलती है? मैंने ब्राह्मण कुल में जन्म लिया, क्या ये मेरी गलती है? क्यों हम लोग वंचित रहे इस चीज से, क्यों? और जब ये बात कर रहा है कि इक्वल सोसाइटी, तो इक्वल सोसाइटी तो तभी होगी जब सब इक्वल होंगे। आरक्षण होना चाहिए लेकिन सिर्फ आर्थिक आधार पर, जो संघ कहती है, और मैं संघ को समर्थन देती हूँ इस बात पर। और आर्थिक में सब आ जाते हैं, S T, S C, O B C, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, मेजोरिटी, माइनॉरिटी, दलित, मुस्लिम, सब आ गए। जो भी आर्थिक रूप से पिछड़ा होगा वो सब आएगा। तुम जैसे मुफ्तखोर निठल्ले निकम्मे नहीं कि कहते हो कि माँ बाप गरीब है, तैंतीस साल की उम्र हो गई फिर भी तुम पढ़ाई कर रहे हो। ये नहीं कि चार पैसे कमा के अपने माँ बाप को गांव में भेजो, तुम्हें वो नहीं करना है। तुम्हें खुले में किस, तो खुले में स्मूच करना है, तुम्हें खुले में दारू पीना है, तुम्हें खुले में लेट नाइट पार्टी करनी है, तुम्हें तुम्हें वर्जिन ट्री की पूजा करनी है वैलेंटाइंस डे पर, और दमदमी माता की तुमको पूजा करनी है जिसमें दमदमी माता तुम फिल्म एक्ट्रेस को बनाते हो। तुमको अपनी किताबों से ज्यादा कॉन्डम रखना है अपने बैग में। बड़ा कड़वा बोल रही हूँ पर मैं बहुत सच बोल रही हूँ। कन्हैया ने कहा कि हम पर व्यक्तिगत आरोप, फिर इसने कहा कि हम पर व्यक्तिगत आरोप लगते हैं, हम पर पर्सनल अटैक किए जाते हैं। फिर कन्हैया हार्दिक की तरफ से बोलता है कि क्यों हार्दिक ने अपनी बहन की शादी करी, उसमें क्यों हार्दिक को बोल रहे हो, और मैंने खुले में शौच कर दी उसमें मुझे क्यों बोल रहे हो, या शैला को लिव इन रिलेशनशिप के लिए क्यों बोल रहे हो। तो भाई सुन लो, मैं अब तुम्हें जवाब दे दूं कि जब तुम किसी पे पर्सनल अटैक करते हो तो तुम पे पर्सनल अटैक होंगे, एक बात। दूसरी बात, हार्दिक की जहां तक है तो यह hardik patel एक दिन इसका ऐसा नहीं जाता जब ये जशोदा बहन को लेके कमेंट नहीं करता है तो इस पे भी पर्सनल कमेंट होंगे। तो इसको लगता है कि ये बच के निकल जाएगा, तो ये तो कतई नहीं होगा, पर्सनल कमेंट सारे होंगे। और जब तुम है ना झेल नहीं सकते ना तो देना भी भूल जाओ, जब तुम दोगे तो तुमको भी मिलेगा सामने। और फिर ये लिव इन रिलेशनशिप वाली शैला की भी बात करता है, तो मैं कहती हूँ कि लड़का और लड़की उनके परिवार को प्रॉब्लम नहीं है। मैं करोड़ों कार्यकर्ता है भाजपा में, जरूरी नहीं है कि सबकी सोच एक जैसी हो। मैं भाजपा की समर्थक हूं, मैं मोदी जी की समर्थक हूं, मैं संघी समर्थक हूं, लेकिन मैं कहती हूं कि लड़का और लड़की अगर दोनों बालिग है, दोनों समझदार है और दोनों अपनी मर्जी से लिव इन में रहना चाहते हैं, मुझे नहीं लगता किसी, और इसकी तो छूट भी कोर्ट ने दे चुकी, कोर्ट भी, सुप्रीम कोर्ट ने भी लिव इन रिलेशनशिप को पर मोहर लगा दी है कि लड़का लड़की चाहे तो लिव इन में रह सकते हैं वयस्क होने के बाद में। मगर अगर कोई मर्द शादीशुदा है और अपनी बीवी से छुपे छुपाए वो किसी के साथ लिव इन में रहता है तो इससे मुझे भी ऐतराज है। अगर कोई औरत शादीशुदा है और पति होने के बाद भी वो इलीगल रिलेशन रखकर किसी से लिव इन में रह रही है तो इससे भी मुझे ऐतराज है। तो लिव इन की भी एक टर्म्स और एक कंडीशन होनी चाहिए, अदरवाइज मुझे लिव इन में कोई ऐतराज नहीं है। किसी मर्द के चार बच्चे हैं और वो फिर दो तीन अलग अलग लिव इन में लड़कियां रखता है तो एज अ सोसाइटी होने के, नागरिक होने के नाते और औरतों के हक के की लड़ाई लड़ने के नाते मैं ऐतराज करूंगी, हजार दफे करूंगी, और मैं इस रिलेशनशिप को कतई मंजूरी नहीं दूंगी। बाकी लड़का लड़की कुंवारा है, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता, तो लिव इन में क्या मर जाओ, हमें क्या लेना देना है भाई, हमारा हमारे थोड़ी बच्चे रह रहे हैं, हमारे रहेंगे तब हम देखेंगे। kanhaiya ने इसी संदर्भ में कहा कि हमारी पढ़ाई पर आपत्ति है। जब पीएम मोदी पैंतीस वर्ष की उम्र में एम ए कर सकते हैं तो मैं तैंतीस वर्ष की उम्र में एम ए क्यों, पीएचडी क्यों नहीं कर सकता? तो भैया सुन ले, इतने निकम्मे निठल्ले तुम हो, तुम लोग पढ़ाई नहीं कर रहे हो, तुम लोग क्रांति ला रहे हो, तुमको आजाद करना है कश्मीर को, इसलिए हमें दिक्कत है। और रहा सवाल मोदी जी का, तो मोदी जी ने कॉरेस्पॉन्डेंस एग्जाम दी, अपने एग्जाम की फीस भी खुद भरी, वो किसी के टुकड़ों पे नहीं पल रहे, तुम्हारी तरह मुफ्तखोर नहीं है, किसी की कमाई पर ऐशो आराम नहीं कर रहे, अपने दम पर वो पैंतीस के चालीस की उम्र में एम ए करे या पीएचडी करे। जब तक तुम मुफ्तखोर किसी और की कमाई पर ये सब पढ़ भी रहे हो, फिर उन्हें गालियां भी देते हो, फिर बाप बन के भी रहते हो, फिर आजादी की भी बात करते हो, फिर गद्दारों को सपोर्ट करते हो, एंटी नेशनल स्लोगन्स लगाते हो, प्रो आजादी स्लोगन लगाते हो, भारत की बर्बादी के नारे लगाते हो, और फिर तुम्हें कह के तुम्हें बर्दाश्त किया जाएगा तो जूते पड़ेंगे जूते। शुक्र मनाओ मैं जे एन यू में नहीं पढ़ रही, वरना तुम लोगों की ऐसी बैंड बजाती ना, ये तुम सब भूल जाते ये आजादी के स्लोगन और ये सारी गद्दारी। इसी में hardik patel को जब राहुल गांधी और कांग्रेस को समर्थन की बात की गई तो ये बंदा बिल्कुल मुकर गया। ये सब उसमें है। ये बंदा कहता है कि मैंने तो कभी सपोर्ट ही नहीं करा, मैंने कब कहा मैंने कांग्रेस को सपोर्ट किया है। हम फिर इसने इस संदर्भ में कहा कब मैं चुनाव लड़ा, कब मैंने ये किया, कब मैंने वो सपोर्ट किया, क्या मैं चुनाव लड़ा? तो भाई चुनाव लड़ने की तो तेरी उम्र ही नहीं थी, तो सब जानते, तो इधर तो चुनाव लड़ने वाली बात पे उल्लू हमको कतई मत बनाइयो। और फिर ये बोलता है कि मैंने कांग्रेस को कब समर्थन किया, तो मैं इसको बता दूं कि ये शायद भूल गया है, तो मैं याद दिला दूं कि गुजरात चुनाव के वक्त इसने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी इलेक्शन से पहले, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसने साफ साफ कांग्रेस और राहुल गांधी को समर्थन देने की बात कही थी। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस आप चाहे तो गूगल यूट्यूब पे देख सकते हैं। इतना झूठा दोगला बंदा फिर क्या कहता है इसकी बात में दोहराबाज के जो हमें आरक्षण देगा हम उसको अगर समर्थन करते भी तो उसमें गलत क्या है, वैसे मैंने किया नहीं है। तो मैं इसको बता दूं कि इसके ही पास के ये पाटीदार अनामत आंदोलन समिति के लोगों को टिकट भी इसने कांग्रेस से उनको टिकट मिले, उसी टिकट पर ये लोग गुजरात में चुनाव इलेक्शन में खड़े हुए, और फिर ये कहता है कि मैंने कब कांग्रेस का समर्थन किया। एक नंबर का झूठा और दोगला। और फिर इसको सवाल पूछा गया कि ये कहता है कम्युनिस्ट वाला, तो hardik patel कहता है कि मैं कम्युनिस्ट नहीं हूं, मुझे कम्युनिस्ट में क्यों जोड़ते हो? भैया जिग्नेश मेवानी जैसे कम्युनिस्ट को सपोर्ट कर रहे हो, तुम कम्युनिस्ट नहीं तो क्या हो? shehla rashid जैसे कम्युनिस्ट को सपोर्ट करते हो, तुम कम्युनिस्ट नहीं तो क्या हो? ममता बनर्जी जैसी कम्युनिस्ट अपीजमेंट पॉलिटिक्स करने वाले को तुम सपोर्ट करते हो, तुम कम्युनिस्ट नहीं तो क्या हो? कन्हैया को तुम बुलाते हो वहां पे, तुम्हारे सारे फोटो तुम्हारे ये पाटीदार अनामत आंदोलन समिति के लोगों के साथ तुमने उसको मंच शेयर करने के लिए इलेक्शन में बुलाया कन्हैया को, कम्युनिस्ट को तुम बुला रहे हो और तुम कहते हो कि तुम कम्युनिस्ट नहीं हो। अरे वाह, चोर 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 तो क्या बोलते हैं, मौसेरे भाई होते हैं ना।
तो तुम उसके साथ घूम रहे हो, बैठ रहे हो, उठ रहे हो और कहते हो कम्युनिस्ट नहीं हो। किसको उल्लू बना रहे हो? हंड्रेड परसेंट तुम कम्युनिस्ट, इनफैक्ट तुम तो मिक्स ब्रीड हो, तुम कम्युनिस्ट भी हो, तुम मुस्लिम पॉलिटिक्स भी करते हो, तुम S C S T O B C politics भी करते हो, तुम दलित पॉलिटिक्स भी करते हो, तुम कांग्रेस की गोद में भी जाके बैठे हो, तुम उद्धव ठाकरे की भी गोद में जाके बैठे हो, तुम ममता बनर्जी की गोद में भी जाके बैठे हो, तुम मिक्स ब्रीड हो, तुम्हारी अपनी कोई आइडियोलॉजी नहीं है, तुम पाटीदार को ठग रहे हो गुजरात में और अपनी रोटियां सेक रहे हो। और ये दो साल में शॉर्टकट में जो तुमने पैसे बनाए ना, इतने तो मैं अपने चौबीस साल के संघर्ष में नहीं बना पाई। ईमानदारी की कमाते और खाते हैं, तुम्हारी तरह शॉर्टकट यूज नहीं करते हैं, दोगला कहीं का। फिर hardik patel को एक सवाल पूछा कि वो राजीव राहुल गांधी से छुप छुप के क्यों मिलते हैं। इस पर hardik patel ने जवाब दिया कि मोदी जी नवाज शरीफ से क्यों मिलते हैं। तो मैं अब इसमें भी इसको बता दूं कि मोदी जी देश के प्रधानमंत्री हैं, ठीक है। प्रधानमंत्री होने के नाते जब वो प्रधानमंत्री बन के आए थे, उनका ये कर्तव्य था कि वो पहले, और उन्होंने अपनी शपथ ग्रहण में भी जितने भी एशियन कंट्रीज थे उनको बुलाया था, और मोदी जी ने पूरी कोशिश करी थी कि उनके रिलेशन वो अच्छे बनाने की कोशिश करे पाकिस्तान से, पिछला अगला सब भूल जाओ, उन्होंने एक नई शुरुआत करी थी। और इसी शुरुआत के अंतर्गत जब मोदी जी आ रहे थे, कहीं इस्लामिक स्टेट में गए थे और आ रहे थे, और उन्होंने उनको उस दिन पता चला कि इसका जन्मदिन है नवाज शरीफ का, और वो वहां पे प्राइवेट प्लेन अपना लैंड किया और उसको बधाई दी, ठीक है। यानी कि अंत तक मोदी जी ने कोशिश करी उस नवाज शरीफ से रिलेशन, पाकिस्तान से रिलेशन सुधारने की, पर कुत्ते की दुम तो टेढ़ी की टेढ़ी रहती है, ये नवाज शरीफ को तो सुधरना नहीं था। तो मोदी जी ने क्या किया, उरी अटैक के बाद में मोदी जी ने इंटरनेशनली इनको आइसोलेट किया। यू एन ओ मीटिंग्स में मोदी जी ने इसको पाकिस्तान को टेररिस्ट स्टेट घोषित करने की अपील भी लगाई, सार्क समिति में भी नहीं गए, पाकिस्तान के हर रिलेशन उन्होंने काटे। और यहां तक कि मैं आपको अगर श्री कृष्ण की भी बात करूं तो श्री कृष्ण ने भी सबको मौके दिए थे सुधरने के, बोला था सुधर जाओ सुधर जाओ सुधर जाओ, माफी मांग लो, नहीं मांगे, नहीं सुधरे, तब जाके उन्होंने सुदर्शन चक्र निकाला था। तो मोदी जी ने भी बहुत मौके दे दिए थे इनको, और ये उनसे मिलना भी वो मौकों में से एक ही मौका था। प्रधानमंत्री तुम क्या हो, तुम तो कुछ भी नहीं हो, निकम्मे निठल्लो, फिर भी हर किसी से मिलने चले जाते हो। ये राहुल गांधी कुछ भी नहीं है फिर भी चले जाते हैं सिंगापुर, फिर भी चले जाते हैं हर कंट्री में, फिर भी चाइना वाले से गुप्त मीटिंग करते। क्यों राहुल गांधी ने गुप्त मीटिंग करी चाइना दूतों से, चाइनीज दूतों से, और वो वो भी तब जब हमारे कॉन्फ्लिक्ट हो रहे हैं, इतना गहरी सिचुएशन है हमारा हमारी, और फिर भी उनसे मतलब चोरी छुपे मिल रहे हो। खुद करो तो लीला और कोई और करे तो ला रास लीला, खुद करो तो चमत्कार, कोई और कर ले तो बलात्कार। वाह गजब है इसके दोगलेपन। मैं उस वक्त कॉन्क्लेव में होती ना, मुंह तोड़ देती इसका। एनीवेज, फिर ये shehla rashid इसी बात के संदर्भ में हार्दिक की बात को जोड़ते हुए, ये तीनों अंदर के अंदर एक तीनों कांग्रेस की ही चाटुकारिता कर रहे थे उसमें, और शैला तो हार्दिक की इतनी वकालत कर रही थी, इतनी वकालत कर रही थी कि जैसे मतलब कि राहुल कंवल और शैला के जैसे कुछ ज्यादा ही करीब लग रहा था मुझे hardik patel. खैर एनीवेज, इनके रिश्ते ये जाने। इसी बात के संदर्भ में हार्दिक की बात जोड़ते हुए शैला कहती है कि पी एम क्यों दावोस में नरे नीरव मोदी को मिले। फिर इसी बात में उसने ये कहा कि अगर हार्दिक राहुल से मिलता है तो दिक्कत क्या है, राहुल गांधी कोई टेररिस्ट तो है नहीं। साथ में शैला ने किसान आंदोलन की बात की, तो पहले किसान आंदोलन पे तो बोल दूं कि भैया किसान आंदोलन महाराष्ट्र का टॉपिक है, महाराष्ट्र की सरकार जाने, और मेरे ख्याल से वो निपट भी गया है। लेकिन किसान आंदोलन क्यों भाजपा के स्टेट में हो रहे सब जान रहे हैं, और क्यों वो महाराष्ट्रियन जितने भी वो किसान जो महाराष्ट्र में गए थे सबके हाथ में लाल सलाम वालों का झंडा क्यों था वो भी समझ में आ रहा था, कौन उनको फंड प्रोवाइड कर रहा था वो भी समझ में आ रहा था, और ये सब कहाँ से हो रहा था वो भी समझ। तो इसमें तो मेरा मुंह खुलवा ही मत और इस सब्जेक्ट में मुझे जाना भी नहीं है। बट मैं इसको बता दूं शीला कि क्या तुम पाटीदार अनामत आंदोलन समिति की प्रवक्ता हो कि हार्दिक के बिहाफ में तुम हार्दिक की वकालत कर रही हो, कि हार्दिक को ये सवाल पूछ रहे हो तो Narendra Modi क्यों नीरव मोदी से मिला, या हार्दिक की बहन पे क्यों सवाल कर रहे हो, या हार्दिक अगर राहुल से मिल लेता तो क्या कोई टेररिस्ट है, मिल लिया तो मिल लिया। तो मैं शैला को बोल देती हूँ कि बहन तुम प्रवक्ता हो पास अनामत आंदोलन समिति की, तो या तो अपने आप को प्रवक्ता घोषित कर दो, क्योंकि तुम तो कांग्रेस की भी वकालत कर रही हो, तुम अब ये पाटीदारों की भी वकालत कर रही हो, तुम अपने आप को कम्युनिस्ट कहती हो, लेफ्ट विंग की कहती हो, पर तुमने अभी तक कम्युनिस्ट की तो कहीं थ्रू आउट बात ही नहीं रखी, और तुमने इन लोगों की बात रखी, तो यहाँ पे भी तुम्हारा चाल चरित्र चेहरा समझ में आ रहा है। और इसी संदर्भ में मैं नीरव मोदी पे आती हूँ। इसने तीन सवाल करे, ये तीन सवाल शैला ने अपने ट्विटर I D पे भी डाले कि भक्तों इसका जवाब सुन लो। तो अब ये भक्तनी का जवाब सुन ले shehla rashid. इसने पहला सवाल किया था पीएम मोदी दावोस में क्यों नीरव मोदी से मिले थे, तो सुनो तुम्हारे पहला सवाल का जवाब कि पीएम मोदी दावोस में गए थे, वहां पे वहां की सरकार ने इंडियन बिजनेसमैन को इनवाइट किया था, पीएम मोदी को तो पता भी नहीं था। और मोर ओवर वो जनवरी का किस्सा है, जनवरी के स्टार्टिंग का, जब शायद पता भी नहीं था कि ये नीरव मोदी वाला कांड तो तब खुला भी नहीं था। और Narendra Modi की कोई जैसे तुम्हारे पूर्व प्रधानमंत्री है मनमोहन सिंह, उनकी जैसे यासीन मलिक के साथ गले लगते हुए हाथ मिलते हुए जो तस्वीरें हैं, ऐसी Narendra Modi की तस्वीर है क्या उस नीरव मोदी के साथ में? Narendra Modi आगे बैठे, वो लाइन में कहीं किसी और खड़ा है और उसको तुम कनेक्ट कर रहे हो, तो क्या मोदी को पहली बात तो पता भी नहीं था, दूसरी बात पता होगा तो क्या वहां पे इंटरनेशनल जगह कहीं खड़े हैं वहां पे क्या लात मार के इंडियंस की बेइज्जती करेंगे? और तीसरी बात कि ये नीरव मोदी वाला कांड तब तक खुला भी नहीं था, तब तक किसी को पता भी नहीं था, तब तक ये एक्सपोज ही नहीं हुआ था, वो उसके बाद में हुआ है, दो तीन हफ्तों के बाद, तीन चार हफ्तों के बाद में। तो ये भी इसमें भी कतई है ना, मैं ये बकवास तो तुम्हारी मानने वाली नहीं हूँ। बहुत सारे लोग ये नीरव मोदी Narendra Modi वाले, तो मेरे ख्याल से आज मैंने जवाब दे दिया है इन लोगों को। और क्योंकि मनमोहन सिंह यासीन मलिक के साथ दिखा है, प्रधानमंत्री की तो एक भी तस्वीर नहीं है नीरव मोदी से गले लगते हुए या नीरव मोदी से हाथ मिलाते हुए, लेकिन मनमोहन सिंह की डेफिनेटली तस्वीर है यासीन मलिक से हाथ मिलाते हुए, उस यासीन मलिक से जो हाफिज सईद की पैरवी करता है, वो यासीन मलिक जिसको अभी पाकिस्तान अपने यहाँ पे जो नेशनल डे है उसमें इनवाइट किया इन अलगाववादियों को, उस यासीन मलिक के साथ में। तो तुम पहले इसका जवाब दो।
फिर इसका दूसरा क्वेश्चन था, योगी जी सुनील जोशी से क्यों मिले। अब इसकी भी बात सुन लो, बहुत से लोगों को पता भी नहीं होगा ये सुनील जोशी वाला मैटर क्या है, लेकिन मैं अब शॉर्ट में बता दूं कि दो हज़ार सात में किसी एक, योगी जी दो हज़ार सात में एम पी थे, पहली बात तो मैं बता दूं वो उस वक्त मुख्यमंत्री नहीं थे, पर अब योगी जी मुख्यमंत्री है इसलिए वो उस बात को कनेक्ट कर रही है। तो बहन यहाँ पे है ना, तुम्हारी तरह हम लोग है ना घास फूस नहीं, मतलब ये मुफ्त की टुकड़े हमने नहीं खाए, हमने हमारी मेहनत की कमाई खाई है ना, इसलिए हमारा दिमाग ज्यादा चलता है। तो मुफ्त की टुकड़ों पे पली हो ना, इसलिए तुम्हारा दिमाग है ना बिल्कुल ढक्कन है, ढक्कन, दो टके की तुम में अक्कल नहीं है। पर अब तुम सुन ही लो कि सुनील जोशी मतलब उसका क्या हुआ, वो अजमेर ब्लास्ट में क्या था, वो विक्टिम उसमें आया भी नहीं, उसका नाम नहीं था, हवाओं में उसका नाम उड़ा होगा, I don't know, जो भी है, ठीक है। सुनील जोशी के किसी करीबी ने ये कहा, होगी उसको कोई योगी जी से प्रॉब्लम, उसके करीबी ने ये कहा कि एक गुप्त मीटिंग हुई थी जिसमें सुनील जोशी योगी जी से मिले थे। तो कल को तो कोई ये कह देगा कि काजल दाऊद इब्राहिम से मिली है, तो क्या मान लोगे? प्रूफ बताओ ना, फोटो है तुम्हारे पास में, तुम्हारे पास में कोई वीडियो क्लिप है? ऐसे तो कोई भी कह देगा किसी के साथ में, ऐसे तो कह दोगे कि मोदी जी और इसका हफीज सईद का याराना है, तो क्या मान लेंगे हम लोग? हर चीज के पुख्ता सबूत रखो, हवा में बातें मत करो। तो ये तुमको सुनील जोशी वाली बात पे मैंने जवाब दे दिया। तीसरी बात तुमने कही कि BJP को लिव इन रिलेशनशिप के अगेंस्ट क्यों है, तो क्या आज तक कभी Modi ji live in relationship पर एक भी टिप्पणी करी है? BJP में करोड़ों कार्यकर्ता है, सबके दिमाग जरूरी नहीं है एक जैसे चले, होगी किसी को प्रॉब्लम किसी को नहीं है। मेरी कंडीशन वाइज प्रॉब्लम है कि शादीशुदा है और लिव इन में रहता है तो मुझे प्रॉब्लम है, डिवोर्स दिए बिना, और कुंवारा है, लड़के लड़कियां दोनों व्यस्क है और उनके पेरेंट्स को तकलीफ नहीं है, तो लिव इन में क्या मर जाए, लिव इन में रह के हमें क्या लेना देना भाई, हमें क्या मतलब है। और तुम वहां बड़ी लिव इन में रह रही हो, हमारे पैसों पे पल रही हो, परिवार गरीब है तुम्हारा, खाने तीन तीन टाइम का मुफ्त का रोटी तोड़ रही हो, जी एस टी भी नहीं दे रही हो। तुम बोल रही हो ना तुम जी एस टी पे कर रही हो, कोई जी एस टी पे नहीं कर रही हो, मुफ्त के टुकड़े तोड़ तोड़ रही हो। हम वहां पे जॉक की तरह, लीच की तरह तुम चिपक गई हो, वो कुर्सी खाली नहीं करती हो, तुम्हें लिव इन में रहना है, तुम्हें खुले में स्मूच करना है, तुम पढ़ने गई हो या ये सब करने गई हो। अरे जिसको अपने परिवार की पड़ी होती है ना, जो गरीब घर से आता है ना, वो मेहनत करता है, मजदूरी करता है और अपने घर वालों का पेट पालता है, तुम मुफ्तखोरों की तरह नहीं बैठता है। बकवास औरत। एक औरत होने के नाते मुझे किसी को इस तरह से बोलना, और ये जो shehla rashid हर गहरे मुद्दे पर जो ये हा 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 जोर जोर से हंस रही थी ना, एक्चुअली shehla rashid तुम्हें ना इतनी बुरी लग रही थी, तुम इतनी मत हंसो कि लोग तुम्हें भी रेणुका चौधरी बोलने लग जाए और तुम्हारा भी उस तरह से अपमान हो जाए जैसा रेणुका चौधरी का पार्लियामेंट में हुआ था, और तुम्हें भी कोई महा वो मतलब उसकी रामायण की याद दिला दे और कोई रामायण का तुम्हें पात्र समझ बैठे, तो इतना मत हंसा करो, बड़ी बुरी लगती हो। जब जो मौका हो ना और जिस पर जो गम, गंभीर विषय पे जब चर्चा होती है ना, तो ये जो पागलों की तरह हंसती हो ना, बड़ी बुरी लगती हो। रेणुका चौधरी हो तुम दूसरी। और दोस्तों इसको आपसे रे, रेणुका चौधरी ही बोलना, तब इसको पता चलेगा। फिर इसी में इसको एक जवाब जब hardik patel से पूछा गया कि देश देश डेवलप होना चाहता है, देश आगे बढ़ना चाहता है, तो आप आरक्षण की बात कर कर देश को पीछे क्यों लेके जा रहे हो? इस पे हार्दिक ने कहा कि हम तो वही बात करते हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी है, अवसर की समानता सबको मिलनी चाहिए। तो मैंने इसमें जवाब दे दिया कि बेशक अवसर की समानता सबको मिलनी चाहिए, किसी जनरल कैटेगरी वाले का दोष नहीं है कि वो जनरल कैटेगरी में पैदा हुआ है, किसी मेजोरिटी वाले का दोष नहीं है कि वो मेजोरिटी में है, या मेरा दोष नहीं है कि मैंने ब्राह्मण कुल में जन्म लिया है, या किसी क्षत्रिय का या वैश्य का इसमें कोई दोष नहीं कि वो क्षत्रिय या वैश्य बन के पैदा हुआ है। जाके लड़ना है तो ऊपर वाले से लड़ो कि उसने क्यों ये करा। और फिर तुम बात करते हो समानता की और कॉन्स्टिट्यूशन की, तो कॉन्स्टिट्यूशन में फिर से लिखती हूँ कि बाबा राम बाबा आम्बेडकर ने कहा था कि दस साल तक ही आरक्षण रहना चाहिए, तो लड़ना है तो उस नेहरू से लड़ो जिस और उस इंदिरा गांधी से लड़ो कि जिसने अपने पर्सनल फायदे के लिए ये सब कर रहा। और वो All India Muslim Personal Law Board की स्थापना भी इंदिरा गांधी सिर्फ इसलिए कर कर गई क्योंकि उसको अपना अपीजमेंट पॉलिटिक्स करना था। सारे इतिहास पता है। अगर उस मंच पे मैं होती ना तुम्हारी खाल उधेड़ देती, खाल उधेड़ देती। लिख लो और जो बनता है ना कर लो, अपनी बातों से खाल उधेड़ती। तुम्हारी तरह दंगे करवाने नहीं आते इस hardik patel ने जो दंगे करवा दिए गुजरात में। फिर कन्हैया इस सवाल पर कहता है कि अवसर की समानता होनी चाहिए, और इसमें ये बेवकूफ गवार ढक्कन धीरू भाई अंबानी का मुझे इतना हंसना आ रहा है और आप लोगों को भी इतना हंसना आएगा। ये बेवकूफ गवार ढक्कन अवसर की समानता में धीरू भाई अंबानी का एग्जाम्पल देते हुए कहता है कि मुकेश अंबानी की क्या मेरिट है, उसको कैसे धीरू भाई अंबानी की मिल गई सारी मिलकत, तो क्या भाई तुझे दे। मतलब धीरू भाई अंबानी ने जो स्ट्रगल करा वो भी बहुत गरीब परिवार से थे, उन्होंने भी पकोड़े बेचे, उन्होंने भी पेट्रोल पंप पे पेट्रोल बेचा। हमारे गुजरात से हमने देखा है उनका स्ट्रगल, हमारे परिवार वालों ने, हमारे घर के बड़ों ने। <clears throat> वो इंसान करोड़ों की प्रॉपर्टी बनाता है सिर्फ इसलिए क्योंकि बिहार के एक हिस्से में कन्हैया के माँ बाप बेचारे बड़े गरीब है, और वो गरीब इसलिए क्योंकि उन्होंने लाइफ में कुछ किया ही नहीं। वो सिर्फ सरकार के आसरे बैठे या आस पड़ोस के आसरे कि कोई आ जाए और हमको भीख दे दे और हम वो भीख खा ले। हाथ दिए भगवान ने, पैर दिए, कमा के नहीं खा सकते। तो ये बंदा चाहता है कि धीरू भाई अंबानी अपनी पूरी प्रॉपर्टी मुकेश और अनिल अंबानी को ना देके कन्हैया के माता पिता को दे दे, इसलिए क्योंकि वो गरीब है और वो कन्हैया डिसाइड करेगा क्योंकि कन्हैया की मेरिट है, क्योंकि वो गरीब के कोख से उसने जन्म लिया है। तो ये कन्हैया की मेरिट है कि कन्हैया को धीरूभाई अंबानी की पूरी प्रॉपर्टी मिले, मुकेश अंबानी को ना मिले। वाह क्या कमाल के लॉजिक देते हैं। ये पी एच डी कर रहे हैं, पी एच डी गोबर भरा हुआ है इनके दिमाग में। इनसे ज्यादा दिमाग तो मेरे छह साल के बेटे में है कि वो भी कभी अपने भाइयों का या अपने कजिन्स का या अपने बहनों की चीजें नहीं लेता है, उनकी चीजों पे हक नहीं मारता है, वो अपनी चीजें ही लेता है। और इस बंदे को धीरूभाई अंबानी की प्रॉपर्टी चाहिए, वाह कमाल है। इसका मतलब तो ये हुआ कि मैंने मेहनत करके जो कमाई इकट्ठी करी है वो मैं अपने बच्चों को ना दूं, वो मैं shehla rashid के बच्चों को दूं, क्योंकि shehla rashid गरीब परिवार से है। वाह कमाल है। और धीरू भाई और मेरिट की जहां तक बात है तो मेरिट है मुकेश अंबानी की, इसलिए धीरू भाई का एम्पायर वो आज कौन से छोर पे लेके आ गया है वो दिख रहा है।
और उस मेरिट के ही दम पे मैं कहती हूँ कि मुकेश अंबानी आज कौन सी जगह पे और अनिल अंबानी कौन सी जगह पर है, कौन किस जगह पर डिजर्व कर रहे हैं, वो उन अपनी अपनी मेहनत से मुकेश ने अपना नाम बनाया, अनिल अपना नाम नहीं बना पाया। कन्हैया जैसों की बेतुकी बातों पे मुझे हंसी आती है। और इसी संदर्भ में ये क्या कहता है, समानता की बात में ये एक और बात दूसरा एग्जाम्पल देता है कि मस्जिद का मुल्ला पंडित नहीं बन सकता और पंडित का पुजारी मस्जिद का मुल्ला नहीं बन सकता। भाई देखो, और इसमें ये असमानता, असमानता इसको नहीं कहते हैं, असमानता उसको कहते हैं जब मस्जिद में कोई हिंदू ना जा सके या हिंदू के मंदिर में कोई मुस्लिम ना आ सके, उसको असमानता कहते हैं। दोनों एक दूसरे के धर्म स्थल पर जाते हैं और इनफैक्ट तुमको मस्जिद में तो कुछ ज्यादा ही हिंदू दिखाई देंगे, लेकिन हमें मंदिर में मुसलमान नहीं दिखाई देते। खैर मुझे इसमें नहीं पढ़ना है, लेकिन ये मेरी बात सुन लो। और ये कहीं से भी मतलब उस तरीके से नहीं लगता है मुझे, किसी भी वो तुम्हारे ये जो लॉजिक है ना उसमें कहीं भी ये फिट नहीं बैठता है। और हार्दिक फिर इसमें ये हार्दिक को की बात को लेके कहता है कि इसको भी लगता है कि हार्दिक की जो पटेल समाज है उसको वंचित रखा गया है गुजरात में। भाई गुजरात में ट्वेंटी परसेंट पटेल है, इतने विकसित है। मैं खुद गुजरात की हूँ, पटेलों के पास जितना पैसा है उतना किसी और कास्ट के पास पैसा नहीं है। पटेलों के पास जितनी जमीन है उतनी किसी और के पास नहीं है। ट्वेंटी परसेंट पटेल है, यहाँ तक कि पार्लियामेंट में भी ज्यादातर पटेल मिनिस्टर्स है, ठीक है। हमारे गुजरात के प्रेसिडेंट भी पटेल है। और ये बात करते हैं, इनफैक्ट गुजरात की पूर्व मुख्यमंत्री आनंदीबेन पटेल भी पटेल थी, और ये बकवास हमारे डिप्टी सी एम नितिन भाई पटेल भी पटेल है, और ये कहते हैं कि पटेलों को वंचित रखा हुआ है, बकवास आदमी। और फिर इसी में शैला बोलती है कि एक वर्ग, अब ये शैला की बात सुनना, इन इन गोबर दास की बात सुनो, कि अगर एक पिछड़े वर्ग को जब तक नहीं लगता कि उसके साथ सेंस ऑफ जस्टिस उसको नहीं मिला है तो उसे कंटिन्यू रिजर्वेशन देना चाहिए। इसका मतलब तो ये हो गया कि मैं इसमें एग्जाम्पल, और फिर इसी में शैला बोलती है कि S C S T O B C को रिजर्वेशन कंटिन्यू करना चाहिए और मुस्लिम महिलाओं की फीस फीस में कंसेशन देना चाहिए। तो पहले तो मैं shehla rashid को बोल दूं कि तुम्हारा ज्ञान है ना बड़ा अधूरा है, या शायद तुम्हारे में ज्ञान ही नहीं है। तो मैं मैं बता दूं कि मुस्लिम महिलाओं की एजुकेशन की फीस में कंसेशन तो बहुत दूर की बात, उनकी एजुकेशन ही कंप्लीटली फ्री कर दी है Narendra Modi ने। जो हज सब्सिडी का जो पैसा था वो पैसा मुस्लिम महिलाओं की एजुकेशन में लगाने की बात करी मोदी मोदी जी ने। रहा S T S C O B C का, तो तू उसका रहने दे, उसका मैंने ऑलरेडी जवाब दे दिया है। और अब जब तुम ये कह रही हो सेंस ऑफ जस्टिस की बात कर रही हो, तो मैं इसके सेंस ऑफ जस्टिस में टीना डाबी का एग्जाम्पल दे देती हूँ कि टीना डाबी के पिता बहुत बड़े सरकारी अधिकारी थे, टीना डाबी की माता भी बहुत बड़ी सरकारी अधिकारी थी, वो पिछड़े वर्ग से आती थी। पर क्योंकि टीना डाबी ने वो वो अच्छे आर्थिक स्थिति भी उनकी काफी अच्छी है, बहुत अच्छी है आर्थिक स्थिति भी टीना डाबी के परिवार की, फिर भी टीना डाबी ने आरक्षण कार्ड खेला और आई ए एस बनी। और एक जनरल कैटेगरी वाला इंसान जिसके उससे बहुत ज्यादा मार्क थे वो आई ए एस इसलिए नहीं बन पाया क्योंकि टीना डाबी ने वो सीट हथिया कर रिजर्व करके रखी थी।
सेंस ऑफ जस्टिस अगर टीना डाबी को नहीं लगेगा तो क्या उसे नहीं, कौन डिसाइड करेगा सेंस ऑफ जस्टिस? तुम जैसे मुफ्तखोरों को तो ता जिंदगी ऐसा ही लगेगा कि तुम्हारे साथ जस्टिस नहीं हुआ। S C S T O B C और तुम लोगों को सब कुछ दे दिया है, सब कुछ मिला है, सत्तर साल से आरक्षण मिल गया, हर जगह आरक्षित करके बैठे हो आप लोग सरकारी नौकरी, और फिर भी कहते हो अन्याय है, तो तुम्हें तो कभी सेंस ऑफ जस्टिस लगेगा ही नहीं। मूर्ख तो हम लोग हैं कि हमने आज तक कभी आवाज नहीं उठाई, मैं कभी जातिवाद में नहीं पाई, लेकिन आज हिंदुस्तान के हर एक जनरल कैटेगरी इंसान की तरफ से मैं बिहाफ में बोलती हूँ कि इनजस्टिस हमारे साथ हुआ है। क्यों हो रहा है हमारे साथ इनजस्टिस? हम हमारा दोष है, या तो एक काम करो जहर दे दो सारे जनरल कैटेगरी वालों को, पी के मर ही जाते, पापा कट जाए हमारा। बकवास करते हैं घटिया लोग। और फिर मतलब ये मस्जिद का मुल्ला, और उसमें तो मैंने कह दिया वो अपनी इंडिविजुअल चॉइस है, जिसको मुल्ला बनना है मुल्ला बने, जिसको पंडित बनना है पंडित बने। जरूरी नहीं है कि हर मंदिर का पंडित ब्राह्मण ही हो, काफी मंदिर ऐसे जिसमें क्षत्रिय और वैश्य भी पंडित है। तो हमारे में तो ऐसा कोई नहीं है, मस्जिद के अलग लॉ एंड रूल है, तो वो मस्जिद वालों से निपटो, हमने हमें हमें उसमें नहीं पड़ना है। फिर इसी बात में shehla rashid, कन्हैया और शैला से ये बात जब पूछी गई कि लेफ्ट की विचारधारा लुप्त हो रही है, एक स्टेट में ही सिमट के रह गई है लेफ्ट, तो आपके पास ऑल्टरनेटिव क्या है? क्यों आप बड़े युवा नेता बने घूम रहे हो और आप कहते हो कि तकलीफ है, हाँ मानो मोदी बुरा, मोदी गंदा, ये प्रॉब्लम वो प्रॉब्लम, देश में हजारों प्रॉब्लम, तुम्हारे पास क्या ऑल्टरनेटिव है? तुम वो तो बताओ। निकम्मो निठल्लो, इतने बड़े मंच पे चले गए हो, तुम्हारे पास ब्लू प्रिंट नहीं है अपने प्लान ऑफ एक्शन की कि तुम एज ए युवा इस देश को क्या दे सकते हो। अंत में मैं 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 बताऊंगी कि देश का एज ए युवा मैं देश के लिए क्या सोचती हूँ और क्या इसके ऑल्टरनेटिव होते हैं। इस बात का भी इन लोगों ने जवाब नहीं दिया। इन निकम्मों मुफ्तखोरों ने, इनके दिमाग में गोबर भरा हुआ है। ये कहते हैं, इसमें ये जवाब देते हैं कि BJP को सत्ता का गुरूर हो गया है, लोकतंत्र का गला घोट दिया गया है, BJP ने लोकतंत्र का गला घोटा है। मतलब एक सौ तीस करोड़ लोग पूरी कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार एक पूरी चुनाव लोकतांत्रिक तरीके से चुनाव प्रणाली को से गुजरते हुए मेजोरिटी से भाजपा को चुनते हैं और तुम कह रहे हो लोकतंत्र की हत्या हो गई। या तो फिर मतलब कि हम सारे लोग गलत हैं, ये जो पूरी मेजोरिटी है जिन्होंने मोदी को चुना और मोदी को लेके आए, ये जो पूरी मेजोरिटी से मोदी जी हर स्टेट में आ रहे, इक्कीस स्टेट उनके पास हो गए, तो मतलब वो सारे लोग गलत है और तुम एक सही। और सत्तर साल से जब कांग्रेस आ रही थी तो कोई दिक्कत नहीं था। नेहरू अपना वंशवादी रूप अपनी बेटी को दे गया इंदिरा गांधी को, इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी अपना वंशवादी रूप अपने राजीव गांधी को ले देकर गई, राजीव गांधी अपना वंशवादी रूप अपनी बीवी को देकर गए, उनकी बीवी अपना वंश अब अपने बेटे को और अपनी बेटी को दे रही है, अपने जमाई को दे रही है, तो दिक्कत नहीं है, तो लोकतंत्र की हत्या नहीं हुई, तो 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 मतलब लोकतंत्र उछल उछल के पार्टियां कर रहा है। और क्योंकि एक प्रणाली से एक पूरे उससे मेरिट के बेस पर कोई चुन के आता है तो तुम्हें लोकतंत्र की हत्या नजर आती है। वाह, वो मूर्ख अच्छा बना रहे हो, तुम जैसे मूर्ख तुम जैसे लोगों को ही मूर्ख बना सकते हैं, हम जैसे लोगों को नहीं बना सकते। और इसमें ये एग्जाम्पल देता है कन्हैया कि भगत सिंह ने भी लेफ्ट आइडियोलॉजी को अपनाया था, क्योंकि उसने जेल में बैठ के, इसमें बड़ी चर्चा हुई है कि लेनिन की किताब पढ़ी। तो भाई किताब तो मैंने भी थोड़ी बहुत ये पढ़ के रखी हुई है, मैंने भी क्या बोलते हैं इसको, कुरान मैंने भी थोड़ी पढ़ी है। क्या मैं समझना चाहती थी कि आखिर ऐसा कुरान में क्या लिखा है कि लोग जिहाद करने पे उतर आते, तो इसका मतलब ये है कि मैं इस्लाम कबूल करना चाहती हूँ, इसका मतलब ये है कि मैं धर्म परिवर्तन करना चाहती हूँ। जेल में बैठ के सारी बुक्स पढ़ ली होगी, देखना चाहते होंगे कि ये लेफ्ट आइडियोलॉजी ऐसी क्या है। तो ये तो कृष्ण ने भी कहा है कि दुश्मन की हर एक चाल समझनी चाहिए। आचार्य चाणक्य ने भी कहा है कि तुम्हारा दुश्मन क्या सोचता है, उसकी कैसी सोच है, वो सोच भी पढ़ो, वो सोच समझो और उस सोच पर अपनी रणनीति तय करो। तो भगत सिंह ने पढ़ ली किताब, मैं खुद अलग अलग ग्रंथ की किताबें पढ़ती हूँ, तो उसमें बुरा क्या है। मैंने भी पढ़ी है ये जीसस की, मैंने सारी कहानियां पढ़ी है, तो इसका मतलब क्या है कि मैं अपनाना चाहती हूँ, क्रिश्चियन बनना चाहती हूँ। कमाल है तुम्हारा, मतलब भगत सिंह वाला बड़ा आजकल तुम्हें भगत सिंह से प्यार उमड़ रहा है। आज तक तो तुम्हें भगत सिंह कभी प्यारा नहीं नजर आया, और लेनिन की मूर्ति गिरने के बाद में तुम्हें भगत सिंह भगवान लगने लग गए। बेशर्मो, उल्लू किसको बना रहे हो? फिर हार्दिक कहता है कि सरकार हमारे लिए कुछ नहीं कर सकती, सरकार तो सिर्फ हमें जेल ही भेज सकती है। तुम्हारी हरकतें ऐसी है ना कि तुम जेल जाने के लायक ही, और सरकार को जिसके लिए जो करना है ना वो कर ही रही है। लेकिन अगर ये लगता है कि मुफ्तखोरों के लिए करेगी सरकार, ऑलरेडी पिछला तो जो मुफ्तखोरों को मिला है वो मिल ही रहा है, और समझ रहे हो कि और नया कुछ मिल जाए तो भूल जाना, क्योंकि अब हम वो नहीं है, हम उन्नीस सौ सैंतालीस की जनता नहीं है, अब तो फिर हम सड़कों पे आएंगे। तुम्हें जो लड़ाई सड़कों पर ले जानी है ना, फिर देखना कि हम कैसे सड़कों पर उतरते हैं। इसी संदर्भ में शैला कहती है कि इनकी लेफ्ट आइडियोलॉजी जो कहीं भी नहीं रही, लुप्त हो गई है, तो इसमें ये खुद की खुद का आत्मनिरीक्षण नहीं कर रहे कि खुद क्यों लुप्त लुप्त हो गए हैं, बल्कि ये RSS पे फाड़ रही है बिल। ये कह रही है कि RSS ने तो गलत फायदा उठाया है, देश में कोई पब्लिक इंस्टीट्यूशन नहीं था तो जगह जगह RSS ने अपनी शाखाएं खोली, स्कूल खोली और बच्चों को पढ़ाया। तो भाई अगर देश में स्कूल नहीं था तो सत्तर साल किसने राज किया? जाके तुम नेहरू से लड़ो, नेहरू गांधी परिवार से लड़ो। और रहा सवाल शाखा में ज्वाइन होने का, तो RSS वाले तुम लोग जैसे खींच खींच के ले जाके, जैसे पश्चिम बंगाल में धर्म परिवर्तन करवा रहे हो, जैसे कश्मीर में कश्मीरी पंडितों के साथ गया, या जैसे केराला में तुमने करा, या जैसे यूपी के बहुत सारे स्टेट्स में धर्म परिवर्तन हुए, या तुम्हें ऐसा लगता है कि केरल में जो हो रहा है या कर्नाटक में जो हो रहा है, ऐसा जबरदस्ती शाखा वालों ने किसी के धर्म परिवर्तन करवा ले करवाया है, या शाखा वालों ने किसी को जबरदस्ती मस्जिद से उठाकर शाखा में बिठा दिया कि आओ और अपने मदरसे में ना जाकर पढ़कर हमारे शाखा में आके पढ़ो। ऐसी दोगली बातें करती हो तुम, बेवकूफ गवार ढक्कन हो तुम एक नंबर की। पीएचडी कर रही हो, दो टक्के की अक्ल नहीं है, तैंतीस की तुम्हारी उम्र हो गई है, फिर भी तुम्हारा नॉलेज जीरो। तुमसे साल दो साल से ज्यादा मैं बड़ी नहीं हूं, पर तुम जैसी है ना, मतलब बेतुकी बातें तो मैं भी नहीं करती हूँ, मेरा बच्चा भी नहीं करता, मेरा बारह साल का बच्चा तुमसे ज्यादा मैच्योर है। बेवकूफ, पीएचडी नहीं करी है, रंग रेलियां मनाई है तुमने जे एन यू में, तुम लोगों ने थोड़ा पढ़ाई में ध्यान दिया होता ना तो दिमाग चलता।
तुम्हारी ये कम्युनिस्ट थियोरी तुम्हारे पास में रखो। और फिर एंड में ना आ, एक होकर, मतलब अब फिर ये एंड में ये लोग कहते हैं कन्हैया और शैला के सारी ऑपोजिशन को एक होना पड़ेगा मोदी के खिलाफ। खुद की विचारधारा, लेफ्ट विचारधारा लुप्त हो रही है, उस पर बात नहीं कर रही है। उसमें कह रही है कि सारी कन्हैया और शैला कहते हैं कि सारे ऑपोजिशन को एक होना पड़ेगा और एक होकर मोदी के खिलाफ करना पड़ेगा हमें। तो तुम दो हज़ार उन्नीस में एक हो जाना, पर इतना याद रखना कि तुम सारे एक भी हो जाओगे ना, पर दो हज़ार उन्नीस में और मेजोरिटी लेकर मोदी सरकार आएगी और राज्यसभा में भी आके तुम लोगों को तुम्हारी औकात, तुम्हारी जगह ना याद दिला दी ना, तो तुम देख लेना। मुझे लगता है कि ये जो सड़क की लड़ाई की बात करे तो ये इसने कन्हैया ने कहा था कि अब सड़क पर आकर हमें लड़ना पड़ेगा, तो तुम आके देख लो, हम भी आएंगे। अगर अब हमारे साथ कोई अन्याय और कुछ गलत किया ना तो अब कतई नहीं होने देंगे और हम भी सड़कों पर आएंगे। तुमने अभी देखा नहीं है, मेजोरिटी कहते हो ना, तो अब देख लेना तुम मेजोरिटी की ताकत। और मुझे लगता है मैंने ऑलमोस्ट सारे पॉइंट ले लिए हैं और सारी इनकी जो डेढ़ घंटे की जो इनकी बकवास थी, उनके जो भी सवाल थे उसके मैंने जवाब दे दिए है। मुझे नहीं लगता कि मुझे अब कुछ इसमें आगे बोलना चाहिए, क्योंकि इनको मैंने मुंह तोड़ जवाब दे दिए। बाकी भैंस के आगे बीन बजाने से कोई फायदा नहीं। हम जानते हैं मुफ्तखोरों को मुफ्त के टुकड़े पर पलने की और खाने पीने की आदत हो गई है, गंद मचाने की आदत हो गई है, तो इनको रोकिएगा, इनको टोकिएगा, इनको जवाब दीजिएगा। जय श्री राम, भारत माता की जय, वंदे मातरम।